अगया चुछ भाट सुछ तके केंने लिए की रूदिश वारे जी वेखार उल्टों उल्टों अउनल कोईश इस ओटोहिवी थे हो हां यहां हम सब ठीक हैं और बच्चे ठीक हैं तुम किसे बात कर रही हो? मेरे लंडन वाले भाया से बात कर रही हो मेरी तरफ से भी नमस्ते बुला हाँ, ठीक है भाया, आप तब आ रहे हो? हवित्रा, कल तुम्हारा कौन सा एक्जाम है? इंग्लिश टादी देखिए बेहन जी आप एक मैजिस्ट्रेट के घर पे आके अपने केस की बात मत कीजिए सर, मुझ पे दया कीजिए आप चाहें तो मेरे बती को बचा सकते हैं इसमें मैं क्या कर सकता हूँ? वेकेटेशो ने कोई छोटी सी गलती नहीं किये कलेक्टर को ही मार दिया सर, मेरे पापो ने उन्हें नहीं मारा बेगुनाह साबित करने के लिए सबूत चाहिए और सारे सबूतों के आधार पर उन्होंने ही जुर्म किया है मेरे वकील ने बताया था कि आप बहुत सकते हैं अगर वो चले गए तो यानाथ हो जाएगा अगर वो सही में अपने बीवी और बच्चों के बारे में सोचता तो ये जुर्म वो कभी नहीं करता वाच्मेन इन लोगों को बाहर ले जाओ सारे सबूतों और गवाहों को मद्दे नजर रखते हुए ये सावित होता है कि वेंकटेश्वन ने ही जुर्म किया है और इसलिए IPC के धारा 302 के तहर उन्हें फांसी की सजा सुनाई जाती है अध्युर्म यह Catब एल पया इस मुझ प्टा सुनाई ए लोगरा करतफें अध्युर्म झाल करता है पुलिस डिपार्टमेंट की हेल्प करेगी मैडम जी आप प्लीज हमारे बेटे को ढूड लीजिए मेरे पती को ब्रीधिंग प्रॉबलम है इन्हें हर चार घंटे में दवाई लेनी पड़ती है क्या होएं सर्? कल शाम स्कूल से किसी ने इनके बेटे को किड्नैप कर दिया जब वो भाग रहे थे तो स्कूल के वाच्च में ने अपनी लाठी पेकर उन्हें बारा एक किड्नैपर गिर गिया बाद में सड़क पर चलते लोगों उने से पकड़ लिया बाद में हमने उस किड्नैपर को बहुत रॉचर भी किया लेकिन उसने अपने साथियों के बारे में कुछ भी बदाने से इंकार कर दिया नार्को टेस्ट करने के लिए हमें कोड की पर्मीशन चाहिए नो नीट सर वैसे वह पॉलिग्राफ रिबोर्ट्स का है सर कौन सा रॉक्स दिया है कॉलन जी फाइड एईजी में कॉग्निटिव रिस्पॉन्स अफ ब्रेन कितना है लेस दिन फूटीन हंड़ेड मिली सेकेंड्स इस पर लाइट डिटेक्टिव या पॉलिग्राफ टेस्ट उन्हों ही काम नहीं करेंगे ब्रेन फिंगर प्रिंटिंग ट्राइ करना होगा इसे भी रेस्पेरिडोन 0.25 इंजेक्शन दे दो अब कैसा लग रहा है तुम्हें बहुत अच्छा लग रहा है तुमने यह बाट ठान लिये ना कि सच नहीं बोलोगे सही बोलरीयो ना अगर हम मैं सो कोई पकड़ा जाता है तो कोई पुलिस को सच नहीं बताएगा मैडम इसके पास से हैदराबाद का मैप भी मिला है किड़नापिंग के बाद तुम सब कहाँ छुपके बैठे थे हम लोग किड़नापिंग के बाद कहाँ पर चितेंगे मुंबाई मीरापूर में एक फॉर्म हो से वहाँ मेरा फ्रेंड वाच मैन है वहीं पर रखेंग उसे कोलकाता हे वहाँ नहीं बहिया पुलिस को सबसे पहले उसी जगा पर शुक होगा डेली हे शहर के बाहर चलते हैं या शहर के बाहर जाने से अच्छा शहर में रहने का प्लान किया अगर हम शहर के बाहर चले गए तो कॉंटक्ट में कैसे रहेंगे कि शहर के किस एरिया में छुपने का प्लान किया था पोटी कि सिकंदराबाद कि गोलकॉंडा मीरापूर कि बोलारम कि ए बोलारम चर्च के पीछे एक जंगल है वहां पे एक बिड्लिंग है वही हम छुप सकते हैं Sir, cognitive response of brain is 1800 millisecond. बोलारम is the place. आप उसी के असपास ठानवीन कीजिए इस शहर के फेमस बिस्नस्मान मिस्टर मुर्ली कृष्णा जी के बेटे को फिद्नाप करने की रहसे में कानी आखिर में सुलज गई है Criminal Psychiatrist पवित्रा की मदद ते brain fingerprinting technology उपयोग करके सारे अपरादियों को गिरफ साक्तिया गया है मासी मासी पापा आगे साली साइबा क्या हुआ तुम बाहर क्यों आ गई? जज सहाब बीजी है क्या? मैंने दो बार कॉल किया कोई रिस्पॉंसी ने दिया फिर मैं एरिटेट होकर बोटल फेक कर मारा अब तुम मेरी बेटी को मेरे हवाले कर दो कीरती सही पूछलो बेटी कीरती, मुन्नी, मौलीका, आओ, चलो घर चलते हैं मासी में नहीं जाओंगी कीरती तुम्हारे साथ कभी नहीं रहेगी, ये जानते हुए भी कोट कई थे पोर्ट ही नहीं, मैं अपनी बेटी के लिए कहीं भी जा सकता हूँ, जरुरत पड़ी ना तो मैं तुम सबको मार कर भी अपनी बेटी को अपने साथ ले जाऊँगा क्योंकि मैं इससे प्यार करता हूँ यार, अगर सच में तुम्हारे दिल में प्यार होता तो दीदी के मरने के दूसरे दिन किसी और से शादी नहीं करते तुम्हें प्यार है तो सिर्फ दीदी की प्रॉपटी से क्यों? वो चली गई तो प्रॉपटी भी जाएगी बहुत मुश्किल है इसलिए तो कोट गया था ठीक है फिर कोट में बात करेंगे देखता हूँ, वहाँ भी देखता हूँ मैं आखिर इस बेवकूफ को क्या चाहिए? बहन को गुजरे एक साल नहीं हुआ और यह है कि कोट केस और नजाने क्या-क्या बोल रहा है किर्थी को उसके हवाले कर दो आपको लगता है वह किर्थी की देखवाल कर पाएगा कामवाली बाई बना के रखेगा आप क्यों फिक्र कर रहे हो, आप इसकी देखवाल करते हो आपकी जान पहचान थी, तो आपने दीदी की शादी उससे करा दी पर उसके अत्याचार मेरी दीदी सहन नहीं कर पाई डैडी, क्या हम ये कैस जीत पाएंगे? हम जरूर जीतेंगे, चलो हम सब एक बार स्वामी जी के पास जाके उनका आशिरवाद लेते हैं ये! मैं गांधी जी का वारिस हूँ, जिसकी ये अच्छाई है कि तुझ जैसे भेडियों को अच्छा सबक सिखाता हूँ जो मासुम लड़कियों को अपनी हवास का शिकार बनाता है मैं बहुत ही खतरनाक हूँ, मेरा नाम है गुर्टू मैंने अभी तेरी दादा गिरी देखी, तो बारा इस महले में अपनी शकल मत दिखाना अब इतरा को अकेले मत समझना मैं उसके साथ हूँ शकल से मैं भोला दिखता हूँ लेकिन हो नहीं मुझे हलके में मत लेना मैं बास्केट बॉल तो खेलता हूँ, एक दिन दुलाई फुटबॉल की तरह करता हूँ मैं किसी की भी पहली गलती माफ कर देता हूँ अब दूसरी गलती हुई तो? तीसरी के लिए जिन्दा नहीं बचोगे इस बॉल के अंदर एक ब्लेडर है वही फट गया तो क्या काम का इस पवित्र मेंटल हॉस्पिटल से कोई तो है जो भागने की कोशिश कर रहा है तुम लोगों में सही मेरा कोई एक खबरी है वो तुम्हारे साथ ऐसे रहता है जैसे देवानंद सब के दिल में रहता है और तुम सब के प्लैंस को बिना किसी देवी के मुझे तक सीधे पहुचाता है वो देवानंद कौन है मुझे पता है बोलो बोलो कौन है वो मैं हूँ अब तुम खुद को रजनिकांद भी बोलोगे दिन में दिलिप कुमार रात में रजनिकांद क्यों वे तु तु ऐसे डर रहा है जैसे की सब लोगों को तुझ परिशक है नेवर्ड असली वाले को भगाने के लिए मुझे गलट ट्रैक पर डालने की कोशिश मत करना बच्चू समझे क्यों औरे सरकार ये सब लोग जब खड़े हों तब तुझे बैठने के लिए कहा था कब की धर है तुम अकेले में कहीं भागने की कोशिश मत करना क्योंकि अगर भाग गए तो भारत सरकार के अलावा तुम्हें और कोई नहीं खिलाएगा पिलाएगा मैं यहां पर कब से हूँ तुम यहां काफी पुराने बहुत समय से यहां रह रहे हो मुझे यहां से बाहर जाना है यह तुम्हारे बस की बात नहीं है गजनी लानिंग के ठीक दस मिनट बाद तुम सब कुछ बूल जाओगे गुद मॉर्निंग साओ गुद मॉर्निंग पवीत्रा डॉक्टर मेरा पागलपन कम हो गया बोला तो नहीं मानती है पागलपन कम हो गया तुम कैसे कह सकते हो क्योंकि कल तक मैं चेफ मिनिस्टर के ब्रहम में था पर आज नहीं हूँ सुरेश कुमार कॉल में संजीव कुमार शोले का ठाकूर सार हमें इन सब के टेस्ट कप करने हैं चोड़ो मुझे मैं पागल नहीं हूँ यहां आने के बाद हर को यही बोलता है कि वो पागल नहीं है शाहां तक सब ठीक हो जाता है इन्हें शॉक ट्रिट्मेंट दो कर दो कर दो झाल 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 रूम नमबर 2002 में देदो यह डिजाइन स्यूटी पे अच्छे लगेगा ना यह तो दस लाग के हैं इस डिजाइन में पांच लाग से कम नहीं होगा सुनिये जी आपने मेरे जनम दिन पर इतनी महेंगी गिफ्ट कभी नहीं दी मेरे पापा से क्यों पूछ रही हो अपने पापा से पूछो इसके पापा तुम्हारे पापा से अमीर नहीं है चार एकड की जमीन से ही उन्होंने हमें पाल पोसकर बढ़ा किया है तुम्हारे पापा के पास तो चार एकड जमीन है इसके पड़ा होने से पहले उनके पास तो चार रुपए भी नहीं थे हाई बिर्जू हाई सर तुम्हारा कोवा का ट्रिप ऐसा था आपसलूटली फाइन सर यह क्या है सुटी का बड़े किफ सेलेक्शन हाँ पिर्जू अच्छा है और परेशन कैसा रहा सक्सेस्फुल पेशन ने ट्रॉलम तो ने किया नो सर परफेक्ट कोमा इसकी दूसरी कौपी? मैंने पेशन को भिजवा दे जादा वेदा दे जुलवा मजो ममराटी यदो निदाहा दे वेदाहा तलप पर्यदत दुर्गाने विश्वा नामे वजिन्दम दुरिदाहा एट खोलो हमें अंदर जाना है लेकिन क्यों? आपकी अर्जी खारिज कर दी गई है इसलिए ये आश्रम के पीछे के बिल्लिंग तोड़ने आया है पर अंदर तो पूजा चल रही है स्वामी जी से एक बार बात कर लीजी इसके स्वामी जी तुम्हारे हमारे लिए नहीं है पर ये सही बात नहीं है कभिश्णर साब भी स्वामी जी के भक्त हुआ करते थे पर अभी नहीं है सेर क्या हुआ काम शुरू नहीं हुआ क्या अभी तक तो नहीं सेर अंदर पूजा बाठ चल रही है क्या वहां काम करने गय हो कि भक्ति करने गय हो कमिशनर मैं लॉयर श्रीकृष्णा कैसे हो श्रीकृष्णा मैं अच्छा हूँ आपने नाश्ता किया काम की बाद बताओ तिफिन बॉक्स के डब्बे के अंदर आपको एक डीवीडी मिलेगी उसको प्ले करें या है ये? योगा की कॉपी, बेस्ट कॉलिटी पारेटेट कॉपी मेरे पास है इतना हंगामा क्यों है कृष्णा? स्वामी जी, कुछ नहीं स्वामी जी वो थुदा तव्यत के बारे में पूछ रहा है कमेशनर स्री कृष्णा बोल रहा हूँ ये तुमने अच्छा नहीं किया वही तो मैं भी कह रहा हूँ तो क्या कर लोगे? एक और कॉपी मेरे पास है आपको पिक्चर अच्छी लगी है तो पब्लिक में रिलीज कर देता हूँ मैं अपने आदमियों को बुला लेता हूँ काम की बात करते है तुम्हें शक था कि स्वामी जी की वज़े से तुमारा प्रमोशन हो गया और तुम उसी उज़े से बदला लेना चाह रहे हो अगर ऐसा नहीं है तो चुपचाप आकर के सुआमी जी के पैर पकड़ लो ठीक है वो तुम्हें माफ करने के लिए ओन है रे तू तू यही पूछना चाहता है ना जल मैं ही पूछ लेता हूँ मैं उस बड़े भाई का छोटा भाई हूँ जो मर्द और और अरतों में भेद नहीं समझता मैं इस जगह का राजा हूँ और तुझ जैसे सड़क छाब जो लड़कियों को छेड़ते हैं उन्हें सबक सिखाने आया हूँ सीधी तरह से समझा रहा हूँ नहीं तो बॉल की तरह हवा निकाल दूँगा तमज गया ना तू नहीं तो बॉल की तरह अच्छा वो लड़की मेरी आँखों की रोशनी है अगर उसे परेशान किया तो तुझे कुछ चल दूँगा वो तो तुम्हें देख कर ही पता चला एक बात सुन ले मैं हर किसी को पहली बार माफ करता हूँ बस और दुबारा किया तो दीसरी गलती करने के लिए जिन्दा नहीं बचेगा तमल के रहना यलता हूँ कुछ ज़्यादा नहीं हो रह तो ज़्यादा मस तुनो को तायरी है ये विचारा उस लड़की का आशिक है आगए आप सब लोग इस तरफ घुमके बैटो सुरेश कुमार सुरेश कुमार नहीं कॉल में सद्दाम हुसेन ओके सद्दाम हुसेन टर्ण डिस साइड आप लेट कैसे हो गए आपको पता नहीं आज चालबास फिल्म रिलीज हो रही है और आज हमें देखने जाना है चालबास तो दो पचीज साल पहले रिलीज हो थी वो मुझे बता है ये चालबास पाटो है अब ये बता ये क्या है तुम जानते हो क्या मैं जानता हूँ तो फिर पूछा गयोँ कन्फ्यूस कर्रहे हो क्या तो सब पागल है मैं आपको निसे बोल रहा यह एक दोर है आपके स्कूल के कुश्चन्स पुछना बंद करिये बच्चा युनिवर्सिटी कुश्चन पेपर बहुत टफ रहेगा कुश्चन पेपर लीख हो गया है लीख हो गया? ठीक है इस दर्वाजे से जो भागने की कोशिश करेगा तमझलो वो ठीक हो गया और जो इस दर्वाजे से भाग जाएगा वो अपने घर जाकर रह सकता है, ठीक है ना? पुचा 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 अभी भी पागल है सब अब तो नहीं लगता है कि ये लोग कभी बाहर जा पाएँगे यहां से हाँ, सब के सब पागल है ये वहां क्यों है? कहीं ये गलूतिसे ठीक तो नहीं हो गया क्यों पागल बच्चे? सब लोग वहां बाहर भागने की कोशिश कर रहे हैं और तुम्हें नहीं भागना है? डॉक्टर, वहाँ सब पागल है, मैं बहुत चालागू, क्यूंकि चाबी तो मेरे पास है, तो सब कैसे जाएंगे? पेपर लीक होने का मतलब ये है. वो लड़की अभी तक आई क्यों नहीं? परेशान मतों तरी सपनों की राणी खिड़की पर जल्दी आजाएगी, बस तो दूरुबीन के साथ चिपका रहे है. दूरुबीन से कब तक देखता रहूँगा? सच कहूं, मैं तो इतनी दिर, कभी नहीं देख सकता. लेकर देखता रहूँगा, देखूंगा. अफिस से उसने फोन करके मुझे बताया कि वो आश्रप जा रही है. क्या वहाँ से कहीं और जाने वाली है? कम से कम मुझे तो बताती है. पापा बे फिजूल में परिशान हो रहे हूँ. वो कोई बच्ची तो है नहीं. लेकिन वो लड़की है. जानती है तुम्हारी वज़े से पापा कितने परिशान हो रहे थे. और अपना फोन की उसी चॉफ करके रखा था. फोन की बैटरी डैड हो गई थी. बिटी, पहले कुछ खालो फिर सो जाओ. तुम्हारो अपवास था ना? दैडी, बिलकुल भूक नहीं है. सुपा उटके खालूंगी. अब तो वो सो गई है. अब आप ही जा कर सोजाईए. और हमें भी सोने दीजिए. चलो चलते हैं. चलो, चलो, चलो. कम ओन, मुव फास्ट. चलो, चलो, चलो. ये, सर. चलो, चलो, चलो. सर, इंपर्मेशन में कुछ सही निगली. वी फाउंड ड्रक्स. कौन है आप? एस्टी पी क्राइम ब्रांच. यहां किसलिए आना हुआ? हम आपको अरेस्ट करने आया. अरेस्ट करने? किस जुर्म में? यह BFCT किसकी है? यह नकली करेंसी भी है. और यह ड्रक्स है. सौमी जी के पास इन सब का क्या काम है? मुझे तो यह सब मोह माया लग रही है. क्या, सर? आप सौमी जी को क्या समझ रहे हैं? वो भगवत सरूप हैं. अगवत सरूप के पास ये BFCD क्या कर रही है? इसके बाद भी आप इन पर विश्वास करते हैं? जाइए. ACP साहब, आप जिस हे दुआएं हैं, अपना कारे पूरा कीजिए. स्वामी चिदानन्द के आश्रम से, पुलिस ने छान बीन करने के बाद, ब्लू फिल्म, ट्रॉक्स, फेक करन्सी और कई कीमती मेटल स्टैचो पर रामत दिये गए हैं, और इसी कारण से, पुलिस ने स्वामी जी को अरिस्ट करके अपने कस्टडी में ले लिया है. स्वामी जी के आश्रम में गए, और वहां के कमरे में बीअफ, सीडीज, ड्रॉक्स, और फेक करन्सी रखकर बहार आ रहे थे, तब ही उस आश्रम के एक लड़के ने हम दोनों को देख लिया, और चोर-चोर करके चिल्लाने लगा. यो, ओल्स, फिर तुम लोग पकड़े गए? हम पकड़े नहीं गए, वो जैसे ही चल्लाया, हम वहीं छुप गए, सर. बाहर आने के बाद, पुलिस को कॉल करने का टाइम भी नहीं मिला, सर. हमारे कॉल करने से पहले, पुलिस वहां कैसे पहुँच गई, समझ नहीं है, सर. पुलिस ने आश्रम्या के सौमी जी को अरिस कर लिया, और हम दुनों वहां से भाग निकले हैं. तुम दोनों इस लड़की को पहचानते हो? नहीं, सर. वो तुम्हें दुबारा देखेगा, तो पहचान जाएगा? पता हैं, सर. कुछ दिनों के लिए शेहर से बाहर चले जाओ. ओके, सर. आपकी ये हलत मुझसे अब देखी नहीं जा रही. परिशान मत हो बेटा. भगवान श्री कृष्ण का भी जन्म तो इसी कारागार में हुआ था. असलियत में हुआ क्या था? जो हुआ वो बताने जैसा नहीं है. यूँ समझो हुआ ही नहीं. रात्री में चंडी पूजा के पस्चात मैं आलपा हार करके बागीचे में टहल रहा था. उसी समय बिजली चली गई. किसी ने चोर-चोर की आवाज लगई. मुझे कुछ विचित्रसा लगा. फिर थोड़ी देर में बिजली आ गई. मैंने देखा कि मेरे आसपास लोग खड़े थे. कहां है चोर? वो आपके कबरे में ही आय था. पर मैं तो बागीचे में टहल रहा था. असल में वो चोर जो भी है, वो आपका दुश्मन है. हमारा दुश्मन. Cheers! ये ये बाहर है विविद भारती का स्टेशन. ऐसे गाने लगाएगा तो सब सो जाएंगे. चल जल्दी गाना बदल. तुमने इसमें ठीक से हवा भरी नहीं? Sorry भाया, दुकान बंद थी. हम, वो केस वापस ले लो. है, गाने की आवाज कम कर. जरा फिर से बोल. कोड से केस वापस ले ले. तू कौन होता है, मुझे बताने माला? मैं उस लड़की का आशिक हूँ. उसे खुश देखना चाहता हूँ. मैं तयार हूँ. तू तयार है? दो राउंड हो गया. तीसरा राउंड पूरा होता ही, मैं तयार हो जाऊँगा. आवाज किसने कम की? बढ़ाना जल्दी. कौन बोला आवाज बढ़ाने के लिए? मैंने बोला. मेरा नाम है बिर्जू. हाँ तो, ये बार तेरा है क्या? हाँ, ये मेरा बार है. वॉल्यूम भी अपने हिसाब से बढ़ेगा. तो चाप बैट कर पी नहीं तो अनिकल. तेरी जातका मैं बता रहा है. तूने कहा था तू तू तयार है? ये कहां से तपक गया? तूसे बाद में निपड़ता हूँ. पहले इसे देखता हूँ मैं. जा. अजे यार, इन रूम मेंसे तू ये कमरेगा, तो हम पुसी करेंगा. अरे छोड़ो, ये दिखाना करेंगा तो पुलिस ले जाएगी तुझे. अरे क्या कर रहा हूँ तू? अरे घर में आके तुझे मारूँगा? स्वारी, जाने दो भाई. चलो यहां से. दोनों पक्षों की बयानों को सुनने के बाद, कॉर्ट ने ये फैसला किया है कि बच्ची की कस्टडी उसके पापा को मिले. बच्ची के पापा के खिलाफ पवित्रा ने जो कंप्लेंट की है, वो जूटी साबित हो चुकी है. बेटी की परवरिश के लिए मिस्टर राधा कृष्णा ने ना चाहते हुए भी दूसरी शादी की. अब इस कोर्ट का यही फैसला है कि उन्हें जल्दी से जल्दी उनकी बेटी सौप दी जाए। कोर्ट अपोनेंट को यह ओडर देती है कि जल्दी से जल्दी राधा कृष्णा की बेटी उनको सौप दी जाए। यही कोर्ट का आखरी फैसला है। क्या हुआ, साली साइबा? मेरे पिताजी रिटार्ट जोजे, मैं एक क्रिमिनल साइकाट्रिस्ट हूँ, कैस तो मैं ही जीतूंगी? अब क्या हुआ, जीत गई ना? मुझे मेरी बेटी से प्यार नहीं है, मुझे तो वो प्रोपटी चाहिए ना? लेकिन कोट ने क्या कहा, ठीक है, मैं आज बहुत हैपी मुड में हूँ, शाम को एक बाटी दे रहा हूँ, तुम बाटी में आओगी ना? ज्यादा खुश्मत हो, तुम्हे लगता इतनी आसानी से मुझे किर्टी को चीन लोगे? नहीं तु क्या, तुम मुझे मार डालोगी? जरूरत पड़ी, तो वो भी करूँगी. उसका क्या फायदा होगा? तुम जेल चली जाओगी और वो अकेली हो जाएगी. दीदी ने मरने से पहले मुझे से एक बचन लिया था, और उसे मैं नहीं तोडूँगी. यह सेंटिमेंटल बाते बंद करो, यह सब बाते सीरियल्स में अची लगती है, तु चाप घर जाओ, और खा कर सो जाओ. तु क्या देख रहे है बे? चुछ नहीं भई. चल! खड़ेश महराज कीजे! खड़ेश महराज कीजे! बॉस चंदा. खीस्ती, मैं दादाजी की दवायां लेने चाड़े हैं, तुम गाड़ी में बैठे रहना. मैडम, चंदा. तुम यहाँ? पहजान लिया? आसानी से नहीं बूलूँगी. तैंक्स. पर चंदा नहीं दोगी, क्या? चंदा? वो किस लिए? बस्ती में गणिश भगवान की पूजा है, इसलिए. ओहो, दारू भी निकले, भगवान के नाम पे चंदा ले रहे हो? ओह, चंदा देना है तो दे, नहीं तो चुप-चाप. क्यूं चुप रहूं मैं? मेरी गारी का शीशा तोड़ा, फिर भी मैंने पुलिस कमने नहीं की. तुम पर दया करके तुम्हें छोड़ दिया. तुने मुझे छोड़ दिया? तु मेरे घर का पता पूछती, तो वो भी बता देता. अभी भी काँच पूटा हुआ है. लगता है मैंडम गाड़ी मेंटेन कर रही है. बेचारी. चाहिए पैसे नहीं होंगे. है ना? एज हम चंदा लेके मैंडम के कार का का आँच भी बदल देंगे. क्यों, चलेगा ना? चंदा देना है. इस पत्तम ही सिका जवाब मैं तुम्हें? खपड मार के भी दे सकती थी. माइड़ीट. मैंडम आपने बगलत किया है. अपमान के आपने. इसका परेडाम भुगतना पड़ेगा. तुम ज़से आप बोल रहे हैं, ऐसे कुछ नहीं होगा. अपने काम से काम रखो. मुझे पता है तू क्वान है. कुछ बोल मान है. और एक बात तू नहीं जानता है. मैं कराडे मैं ब्लैक बेल्ट हूँ. मेरी भी ब्लैक बेल्ट है. हाहा. मैंने कुछ दिर पहले ही. पत्थर से अपने सिर को फोड़ा है. और कल मैंने पत्थर से किसी का सर फोड़ा है. बढ़िया, बढ़िया. तुमे अगर चंदा चाहिए, तुम उझसे ले लो. पर वो लड़गी मेरी जान है. उसे परेशान मत करो. तुमें मैंने दो दिन पहले बॉल दी थी, न? इसमें हवा नहीं भरी क्या. ज्यादा बॉल मत नहीं, तो तेरी हवा निकाल दूँग। स्वामी जी ने कहा था हमीं जीतेंगे. ठैना डैदी? अगर हम जीत गए होते, तो वो सुप्रीम कोर्ट चला गया होता. और अगर हम हार जाते, तो कीर्टी को हमेशा के लिए उसे देना पड़ता. सुप्रीम कोर्ट में जरूर जीतेंगे. बेटा, स्वामी जी के कहने का मतलब यही है. एक बात तो मचे समझ में आगी दैडी. खौन सी बात पीटी? कीर्टी के लिए कुछ तो करना होगा. सुशिला? सुशिला? पापा की तबिएत कसी है? अच्छी है. उखार कम हो या नहीं? अभी दवाई खा के सो गए है. पवित्रा क्या कर रही है? पवित्रा अंदर है. हम कोर्ट में केस हार गए न? जीजा जी फोन करके मजाग उड़ा रहे थे. अब फिर से शुरू होगे? खोर्ट में केस जीत कराया हूँ न? सेलिब्रेट कर रहा हूँ. ठीक है, ज्यादा मत पीना परना पार्टी एंजोई नहीं कर पाऊँगे. रिचा, एक आमलेट बना दो न? मैं बिजी हूँ न? के अच्छे से तयार होना पड़ेगा. तुम बना लो न? ठीक है, मुझे ही बनाना पड़ेगा. रिचा, कौन बिल बजा रहा है? देखो. रिचा, कौन है? कोई नहीं है. वो दया होगा, ऐसी हरकते करते रहता है. दया? दया? वो ही आके परेशान करता है, और कौन करेगा? ठीक है, तुम्हारी मर्जी. वो देखो आके आके? रिचा? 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 वाथ रूम में ट्राई किया है किया भाई? अरे चैस ट्राई तो किया था और वो गीले हो गया था तू वादर प्रूफ कर दो थीग है जब मैने जराज है तो मुझे पून करना पवित्रा हां कल रात को तुमने छुरी ली थी ना काह रखे कल राट को तू छुरी मैंने यही रखी थी एई तुमने छुरी देखी क्या? वही छुरी जिससे आप सबसी और फल काटते हो हां वही वाली वही छुरी जो आप चािना बजार से लाए थे आंटी जिससे प्याज काटती है वही छुरी हां बाबा वही जो मेरे पापा जगडा करते हैं और जिस छूरी से धमकाते हैं वही छूरी हाँ वही वही वाली अगर वो वही छूरी है तो मैंने देखी नहीं फिर क्यों इतना बोल रही थी? पवित्राज छूरी मिली क्या? खाना बनाना है ओफिस के लिए लेट हो रहा है वो छूरी तो नहीं दिख रही भाबी ओफिस से आते वक पर दूसरी लेती आऊंगी आपको लगता है मैंने आने मारा है ये कतल तुमी ने किया है रादा किशनी की सेकेंड वाइफ ने कम्पलेंट किया है मुझे इससे क्या फाइदा होगा? क्योंकि तुम कोर्ट में केस हार गई हो पर मैं सुप्रीम कोर्ट में जाके लड़ने वाली थी मैं जब तक तुमसे पूछताश न कर लूँ तब तक मैं किसी नतीजे पे नहीं पहुँच सकता पवित्रा तो फिर आप मुझे एरेस्क कीजिए और कोट में पेश कीजिए मैं बेल के लिए अपलाए करूँ तुम्हारे जीचा जी बुरे चरिकतर वाले थे ये खोज बीन के दोरान पता चला येस, वेरी बैग, दारू पीने की आदत थी कुछ दिन पहले की बात है, एक दिन उन्होंने पी हुई थी तो उन्होंने किसी को मार देने की धंकी दी थी उनकी दादागिरी से परिशान होके किसी ने उन्हें मार दिया होगा सर्थ उसे हम अभी तक ढूंड नहीं पाएं, कोशिच जा रही है जरूरत होई तो तुम्हें फिर बुलाएंगे या अगर कुछ पता चले तो हमें जरूर इन्फॉर्म करना ओके साह हलो, हलो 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 भाभी अंधेरा क्यों है लाइट कई है क्या हाँ पवित्रा ओ नो, मोबाइल चाज करना था फिर से फोन आया फोन तो करता है लेकिन बात नहीं करता हलो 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 पागल गईका मुझे किताब भी नहीं पढ़ने दे रहा है भाभी आज कीरती को स्कूल मत भेजना ठीक है किसका बार बार फोन आ रहा डाड़ी कौन है पता नहीं बेटी फोन करके बात नहीं कर रहा और बुवा ने क्या कहा उन्होंने तो हमारी बेईज्जती की उन्होंने कहा कि तुम्हीने कीरती के पापा को दिया है उन्हें जो भी बोलना है बोलने दो बाद में सब ठीक हो जाएगा अरे क्या ठीक हो जाएगा, सब कुछ हमारी ही तो गले पड़ रहा है ना एक मिनिट, एक मिनिट डाड़ी, मैं फोन उठाती हूं हलो अवित्रा, मैंने तुम्हारे कहने पर तुम्हारे जीजा जी को मार दिया अब किर्थी तुम्हारे साथ रहेगी, बुलिश यह तुम पे शक करें, इसलिए ध्यान से रहना दूंगा, ठीक है मैं जल्दी ही तुम्हें कॉल बेक करूंगा फोन पे कौन था बेटी आइसीयासीयाईसिया बैंक से क्रेड़िट कार्ड कैल था हलो, चलिफोन एक्वाईरी करें थार निद खुर्ड फोन पर कर्का एंदर जार नहीं पाइब जा रहे हैं बार और सोच लो हम राजभावन के अंदर जा रहे हैं No doubt, sir. It's confirmed. I am Surindra, ACP Crime Branch. I am Govind, Security Chief. एक murder case investigate करते समें, हमें एक clue मिला है. नंबर क्या था? 234-1578. इस नंबर से हमें कॉल आया था. इंक्वाइरी करने पर हमें पता चला ये नंबर राजभावन का है. If you don't mind, अब बता सकते हैं, ये नंबर कॉन यूज़ करता है? ये कॉल कब आया था? आदे गंटे पहले. आदे गंटे पहले? No chance. पिछले दो गंटे से फोन काम नहीं कर रहा है. हमने कंप्लेंन भी किये रहा है. फोन काम नहीं कर रहा है. Thank you. I think something is wrong. तुम्में क्लास्चेक किया था, ना? Yes, Sir. आदे, बोलने क्या हुआ. ठीक है, मैं आ रहा हूँ. ए, तुमने मेरे बुक में क्यों लिखा? मैंने ये नहीं लिखा. तुम जूट बोल रही हो, मुझे पता है. मेरे बुक पे कुछ भी लिखा, तो मैं टीचर को कंप्लेंट करूँगी. बोल देती हूँ. क्या बात है, सौमी जी? आप चुप क्यों है? सोच रहा हूँ, मुझे और कितनी बार कोट के चक्कर लगाने पड़ेंगे? हमें बेल मिल गई है, और बहुत जल्द क्लिंचिट भी मिल जाएगी. मैं आपके साथ हपेशा हूँ. देखते हैं, बेटा, सब कुछ कर्म और भाग्य के अनुसार ही होता है. स्वामे जी, ये बिर्जु है, मेरा असिस्टेंट. स्वामे जी को पढ़ाम करो. कमिशनर का वीडियो शूट जो गोवा में हुआ था न, वो इसी ने किया था. संध्याकाल में एक बार आश्रम आ जाना. मुझे आश्रम और मंदिर पसंद नहीं. तुम्हारे लिए वो आश्रम है, परन्तु मेरे लिए वो घर है, बेटा. स्वामे जी ने जितना कहा न, उतना ही करो. जाओ. ओके. रवी पकड़ा गया क्या? नहीं स्वामे जी. रवी के कैमरा लेके भाग जाने के बाद, मैं बहुत सतर्क हो गया हूँ. पुलिस ने आश्रम में च्छापा मार कर, वो ड्रक्स कैसे बरामत किया मेरी समझ में नहीं आ रहा. रवी को पकड़ना ही होगा. आजकल दारू की क्वालिटी खराब हो गई है. रवी कहा भाईया, पहले तो दो पैक से चड़ जादी थी, अब तो चड़ती ही नहीं है. बिल्कुल शही, मिलावर का जवाना है भाई, दारू घर पे नहीं पी सकते हैं, इसलिए यहां आके पीते हैं. अच्छा आपकी बेटी का रिष्टा आया था ना, बात कहां तक पहुँचें? या रिष्टा देखें, आजकल की जेनरेशन खराब हो गई है. ए, ये बुड़ा कुछ जादा नहीं बोल रहा है? अरे, वो अपने बारे में नहीं बोल रहा है, भाई, वो नौजवानों के बारे में बोल रहा है. तो हम कौन हैं? अरे, सुनना भाई, क्यों जगड़ा कर रहा है? अरे, जाने देना यार. ये अगर ऐसी बोलता रहेगा, तो हमारी शादी कभी होगी? वो नौजवानों के बारे में बात कर रहे हैं, तू चुब रहा है, यार. तो हम कौन हैं? हम नौजवान नहीं हैं, हां? लेकिन आज कल के नौजवानों को देख लो, तरा भीज. अच्छा, अंकल, आपका नाम क्या है? सुबरमाणियम, क्यों? सी, मिस्टर सुबू, अगर आपके ससुर जी, ये सोचते कि सारे नौजवान खराब होते हैं, तो आपकी शादी होती? वो तो सही है, अगर सही फैसलाल ये होते, तो शायद नहीं करते हैं. तो आप क्यों नोजवानों के बारे में गलत बोल रहे हैं? ये तो गलत है ना? फविट्रा, मैंने पार्क में तुमारा काफी देर तक इंट जार किया, पर तुम नहीं आयी. मैंने तुम्हें कीर्थी की बुक में लखकर लाने के लिए कहा था. तुम बात क्यों नहीं कर रही हो? मैंने वो बुक नहीं देखी तुमने मुझे अपने जीजा जी को मारने के लिए जो चूरी दी थी थी न वही तुमें लोटाने के लिए उस पार्क में इंतजार कर रहा था तुम्हारा लेकिन फिर भी तुम नहीं आई मैं तुमारे घर आ रहा हूं तुम यहां नहीं आ सकते जानते होना पुलिस की नजरे हमी पर है अगर पुलिस ने मुझे चूरी के साथ पकड़ लिया तो हम दोनों के लिए प्राब्लम हो सकती है इसलिए मैं तुमारे घर आ रहा हूं वो चूरी तुमें देने के लिए अभित्रा बेटी किससे बात कर रहे है बाद में बताती हूं रादी जड़ा फोन चेक कीजिए फोन पे तो नंबर भी नहीं आ रहा है लगता है फोन डेट है अलो पवित्रा सर्थ हमें जिसकी तलाश है वो मेरे घर पर है वो तुमारे घर पर है यह सर्थ जल्दी आईए ओके ध्यान रखना वो भागना जाए ओ नो क्या है बेटी एसीपी सर के आने से पहले पुलिस पेट्रोलिंग जी पागई और भाग गया और भाग गया एक बात बता भाई भाई बोले सुच लड़की के घर पर क्यों आई है क्या भाई रात के एक बज़ रहे हैं इतनी रात को तो मजनू भी सो जाते हैं और आपको क्या बिदख लगे हुए हो सच्चे प्यार करने वाले सो होते नहीं है साह तुमने उसे कहां देखा था उस पेड़ के पास इधर हां साह देट सेट उसने तुम्हारे लेंड लाइन फोन का वायर कट किया और इससे अपना फोन जूनकर बात किया वहां राजभवन में भी उसने सेम ट्रिक यूज कियो और हमें कंफ्यूज कर दिया वैसे तुम उसे पैचान सकती हो मुश्किल है सर अंधेरे में जड़ा दिखाई नी दिया लेकिन उसके हाथ में एक छूरी थी छूरी लेकर आया था वो तुम्हें मारना चाहता था मुझे छूरी लोटाने के लिए आया था जिससे कत्वा वही छूरी लोटाने आया था येस सर वो इसी घर की छूरी है वो तुम्हारे घर से चूरी कैसे ले सर और है वो वो कौन है यह तो मैं नहीं जानती पर उसकी प्रॉब्लम पता चल गई है कौन सी प्रॉब्लम Borderline Personality Disorder Borderline Personality Disorder? यस सर्, यह एक अजीब सी दिमागी बीमारी है इसके सिंप्टम्स किसी भी आदमी या उरत में डेवलाप हो सकते हैं इससे क्या होता है? इस बीमारी में इंसान को अपने opposite sex के लिए इच्छाएं जागरत होती है, उसके दिमाग में जुनून सवार हो जाता है, और अगर उस इंसान के अंदर कोई भी मानसेक या शारीरिक प्रॉब्लम है, तो वो अपनी ये प्रॉब्लम खुद ही solve कर लेता है, और उसके लिए और इसलिए वो मेरी help भी करता है, तो फिर हम उसे पकड कैसे पाएंगे, अगर हम अपनी observation किसी एक पर focus करें तो शायद कोई सुराग मिल सकता है, आइसी, तुम्हें किसी पर शक है, हॉस्पिटल में मैंने आप तक कम से कम 10 patients का treatment किया है, तो शायद उन में से ही कोई हो, और अगर उन में से कोई नहीं है, तो शायद मेरी पहचान वाला हो, यह सब तो ठीक है, लेकिन उन दस लोगों को हम कैसे डून पाएंगे, उसकी सारी details हॉस्पिटल के records में मिल जाएंगी, मैं आपको सारी files दे दूँगी, आप उन सब पर नज़र रखिएगा, अब में चलता इसके क्या स्टोरी है? यह है हमारे कुड्डू साहब, दिन राध इनको मजनुगिरी सूचकी रहती है, अपनी मुहबबत को पाने के लिए ये दिन राध खिड़की पर बैढ़ कर टांग जख करते रहते हैं, कौन हो? मैं राइट वाला, ये लेफ्ट वाला, हैंड्स, उस इसके बाद क्या हुआ? प्यार को पानी के लिए हमारे राजा साहब दिवार तक फान गया, अब मैं बोलूँगा, तुमने कहा कि उस लड़की के लिए राजा साहब दिवार से फान गया, तो फिर वो लड़की भी राजा साहब के पीछे वो दिवार फान गया, राइट? ऐसा कुछ भी नहीं हुआ और लड़का पानी जब आग और पानी मिल जाएंगे देखो वहां चिला क्यों रहा है और रात को इसने पिक्चर देखी है और पिक्चर देखने के पास रोड के उपर कुट्तों की तरह चिला रहा था चंद्रमुखी का नाम लेकर के उन लड़की यार आजाएंगे वह सब बाते जाने दो आज चंद्रमुखी रिलीज हुई है तुम्हारी परमिशन हो तू देखकर आजाओं तुम क्यों जाओगे तो रात को रजनी कान प्रिंट ली आएंगे हम लोग ऑपरेशन थेयाटर में बैठ कर देखेंगे वेरी गुड तुम ब किरती कहां है किरती की क्लास में में गया था लेकिन दो निकीने केइटी की लास में नहीं एक तो प्रेंस को पूछना चाहिए था ना हालो केर्ठी मेरे पास है उसी कुछ मत करना वेके तुम हुआ हो गया तो तुम मुझे बुलिस से पकडवाना चाहती ओ में कि तुम्हें पुलिस से पकडवाऊंगी कल रात को जब मैं चूरी देने आया था तो पुलिस वहां कैसे आ गए तुमने ही कॉल किया था ना? मैंने पुलिस को नहीं बुलाया. तुम ही पुलिस की वैंद देकर भाग गए थे. तुमने सच में पुलिस को कुछ नहीं बताया ना? मैं सच कह रही हूँ. बीस बता कीर्ति कहा है? स्कूल के पीछे एक पेड़ है. उसी में बंद के रख रहा है. अगर कीर्ति होती तो अगर इस बार तुमने पुलिस को कुछ बताया तो… कीर्ति कहा है? स्कूल बस के अंदर है. यह सब क्या है पापा? आज कीर्ति की साथ ऐसा हुआ है. कल अगर मेरे बेटे की साथ ऐसा हुआ तो… ऐसा कुछ नहीं होगा. तुम चिंता मत करो. क्यों चिंता ना करूँ? आप हमेशा ऐसा ही कहता है. सीरियसली लेते ही नहीं. दो दिन पहले किसी ने हमारे घर में घुसके हमारे किच्ण से छूरी ले ली. मुझे समझ नहीं आ रहा है. यह सब कैसे हुआ है? बातरूम से आते वक्त, उसने कीर्ति को क्लोरफरम सुगा के बेहुश कर दिया. उसने कीर्ति को क्यों चुपाया था? तुम्हें डराने के लिए? डराने के लिए नहीं सा. वो फाइल्स चुड़ाने के रादे से आया था. अगर उसमें से एक फाइल गायव है, तो तुम उस इंसान को असानी से पहचान लोगी. यह तुम अच्छे से सोच लो. काशम जैसा सोचते वैसा होता. लेकिन उसने बहुत हुश्यारी से काम लिया. तीन-चार फाइल्स ले गया. दस लोगों में से एक आदमी को पकड़ने के बज़ाए, अगर चार में से एक को पकड़ें, तो वो आसान होगा. I think so, sir. जो फाइल्स गायब हुई है, उनकी डूप्लिकेट कॉपीज तुम्हारे पास तो जरूर होंगी? नहीं, sir. सेंट्रल जेल जाके वेरिफाय करके मुझे लाना पड़ेगा. पवित्र, वो हमसे एक कदम आगे सोचता है. करेक्ट, sir. वो बहुत शातिर है. तुम्हारे घर से टेड़ी बेर ले जाकर के उसने स्कूल में रखा, ताकि तुम्हें डरा से. टेक किया. ओके. बाइ. बाइ. हालो. सुरी, पवित्रा. तुमने ऐसा क्यूं किया? तुम मुझे दोखा क्यूं दे रही हो? अगर कीरती को कुछ हो जाता तो? गुस्से में मेरा दिमाग काम नहीं करता है. वो टेड़ी वियर खराब हो गया न, तुम्हें दूसरा खरीद के दे दूँगा. पर तुम क्यों खरीदोगे? मैं खरीदोगी. क्योंकि गलती मेरी थी. नेकलेस रोट के दुकानों पे सेल लगा है. वहां से तुम्हारे लिए एक अच्छा सा टेड़ी वियर खरीद के. तुम्हारे घर पे रख दूँगा, जहां से वो पहले वाला उठाया था. अलो पवीत्रा? सर जल्दी से नेकलेस रोट पर आये. मा क्यों? नेकलेस रोट पर सेल लगा है. और वह वहां टेड़ी बैर खरीदने आ रहा है. शाद हम उसे पकड़ सकते हैं. बिर्जु दादा. डबल नाइन फोर नाइन. त्री डबल नाइन. तू डबल नाइन. देगा चली कही होल में. अब बिर्जु दादा बोल रहा है. मैं बोल रही हूँ, पवित्रा. पवित्रा, पवित्रा… तुमने मुझे नहीं पहचाना? गनेश ची की पूजा के लिए आप चंदा लेने आये थे? तुमको कैसे बोल सकता हूँ? उस दिन मैंने भगवान का आपमान करके बहुत बड़ी गल्ती कर दी. मैंने तो मजा किया था, तुम तो सीरियस हो गई. उस दिन के लिए तुमसे मिलके सौरी बुलना चाती है. मुझसे मिलके सौरी बुलना चाती हो? कहां मिलना है? निकलेस रोड पे दुकानों में से लगी है. तुम आ सकते हो वहाँ पर? तुम तो पास ही हो. आ रहा हूँ. मैं अभी आया. मैंने अच्छी एक्टिंग की ना? टीवी पे एंकरिंग का चांस मिलेगा? अभी नहीं. उसके लिए टाइम है. सर्, हमें उसे फॉलो करना है. वह आदम है जो बाइट पास कर रहा है? यह सर्. वह उन चार में से एक है? नहीं सर्, यह कोई और है. कोई और है? तुम इस पर क्यों शक्क कर रही हो? इसके साथ मैंने दो बार जगडा हुआ है. तिर जगडे की वज़े से किसी पर शक्क करोगी? सर्, एक और वज़ा है. जब हम राजभवन गए थे, तब मैंने इसे अंदर से बहार आते वे देखा था. पर यही वो आदमी है, यह कैसे साबित करोगी? सर, अगर यह से से टेडी बेर खरीदता है, तो कनफर्म हो जाएगा यह वही है. अगर नहीं खरीदा तो? सिंपल. तो फेर उन चार लोगों में से हमें कोई ना कोई मिल जाएगा. ओ, ओ, सॉरी. सॉरी मैडम, मैं अपनी फ्रेंड को ढूंड रहा था, इसलिए देखा है. गर्ल्फ्रेंड? हाँ, गर्ल्फ्रेंड. आपके चेहरे का टेंचन देकी पता चल रहा है, कि फर्स्ट टाइम आई लव यू बोलने माँ हो. अरे नहीं, ऐसा कुछ नहीं है, अभी तो स्टोरी स्टार्ट भी नहीं हुई. ऐसी बात है तो ये टेडी गिफ्ट कर दीजे, आपको काम्याभी मिलेगा. टेडी बेर? मेरी फ्रेंड बच्ची नहीं है, वो तो एकदम नौजवान लड़की है. टेडी बेर सिफ छोटे बच्चों के लिए है, ये आपसे किसने कहा? मैं भी तो एक लड़की हूँ, मुझे टेडी बेर बहुत पसंद है. तो क्या उसकी पसंद भी आपकी जैसी होगी? हाँ, क्यों नहीं हो सत्ती? घर जाने के बाद ये टेडी देखके याद आजाएगी. मेरी बात मान लीचे, ये टेडी बेर उसे गिफ्ट कर दीजिए. तो मैं इसे खरीद लो? हाँ, वाइनॉट. थांक यू सो मच. आपका नाम? सुर्भी. मैं बिर्जु दादा. इसके लिए गिफ्ट थरीदे? मेरी गल्फरेंड के लिए. इसी ने तुम्हारे दोस्त के साथ जगड़ा किया था? हाँ, यही था सर. क्या बोला था उस दिन? सर ये बोला था कि घर के अंदर खुशके मारूंगा. ये क्या बोल रहा है? ठीक है जाओ. तुम्हारा नाम क्या है, बिर्जु? बिर्जु दादा, सर. रादा कृष्ण को तुमने क्यों मारा? रादा कृष्ण कोन है, सर? भूल के, उस दिन बार में जिसके साथ जगड़ा हुआ था. अच्छा तो उसका नम रादा कृष्ण है. कभी-कभी नशे में हम जादा कुछ बोल देते हैं, पर मैं किसी का खून थोड़ी करूँगा, सर. मैं इतना बड़ा बेवकूफ नहीं हूँ, सर. ठीक है. बॉल! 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 नहीं बोलेगा! नहीं बोलेगा, तु बॉल! अप! पवित्रा के साथ तुमारा क्या जगड़ा है? सर, मेरा उस लड़की से कोई वास्ता नहीं है. वो तो सर्फिरी लड़की है. उसके साथ मामली सा जगड़ा. उसके जीजा से मामली सा जगड़ा. ब्लडी स्टीलिफ बेलो. उसका जीजा कौन है, सर? एक्टिंग कर रहे हो? सर. सच में कुछ नहीं पता? सर, मैं नहीं जानता सर. उस रात राधा किशने के साथ तुमने एक मामली सा जगड़ा दिया. और उसका कतल कर दिया. मतलब राधा किशने पवित्रा का जीजा है? सर, मुझे कुछ समझ में नहीं आ रहा है. दो दिन पहले तुम राजभवन क्यू गए थे? मेरे वकील ने मुझे वहां बिजवाया था. कौन है तेरा वकील? क्रिमिनल लॉयर श्री कृष्णा. क्रिमिनल लॉयर के साथ गुम गुम कर, तुम भी क्रिमिनल बन गए हो. अवित्रा को फोन करकर के, तुम उसे टॉर्चर क्यूं कर रहे हो? मैं उसे टॉर्चर क्यूं कर रहे हो, सर? उसने मुझे कॉल करके एक्सिबीशन में बुलाया था. अच्छा. एक्सिबीशन से तुमने टेडी बियर क्यूं खरीदा? पवित्रा को गिफ्ट करने के लिए, सर. टेडी बियर उसे गिफ्ट करोगे? पवित्रा कोई चोटी बच्ची है. मैंने भी उस दुकान वाली लड़की को यही कहा था. पर उस सुर्भी नाम की लड़की ने मुझे एक खरीदने को कहा. उस लड़की को तुम गिफ्ट देना चाहते थे. उसने तुम्हारे खिलाब केस फाइल किया है. केस फाइल किया है? पर क्यूं सर? पवित्रा को भसाने के जुर्म में तुमने उस लड़की को ब्लैक मिल करने की कोशिश की. उसे प्यार का ज्हांसा दिया और मजबूर किया कि वो तुम्हारे साथ शादी कर ले. इसलिए बलड़ी सिनी फेला. इसे तब तक फीटते रहो जब तक की यह सच न बोले. सर! सर! शिट! सर! हलो? तुम यही सोच रही हो ना कि टेड़ी बियर तुम्हारे गर कैसे पहुचा? बिर्जु को पकड़वा कर मैने एक छोटा सा खेल खेला. और तुम फस गई. बिर्जु को क्यों फसाया? क्योंकि उसकी वज़े से भी मुझे प्राब्लम हुई है. जब मैने तुम्हें बोला कि मैं टेड़ी खरीदने जा रहा हूँ. लेकिन मैं नहीं गया. क्योंकि मैं तुम्हारे घर के पीछे ही चुपा था. मुझे तो विश्वास ही नहीं हो रहा है पवित्रा. तुम बदल चुकी हो. तुमने मेरा भरोसा तोड़ दिया. वो चुरी अभी मेरे पास यह जिससे मैंने तुम्हारे जीजाजी को मारा था. और उस पर तुम्हारे फिंगरप्रेंट्स हैं. एक और मॉर्डर करके उसे सीपी को यह चुरी गिफ्ट कर दूँगा. झाल! कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो मुझे पता था तुम मुझे कॉल करोगी पवित्रा मैंने तुम्हे धोखा दिया मैंने तुम्हे पुलिस के हाथ पकाड़वाने की कोशिश की अधर आज से तुम जो कहोगे मैं वही करूगी सच में करोगी कब मिलोगी तुम जब कहो कल मिलू ठीक है कल सुबा दस बजे रोड नमबो त्वैंटी फाइफ और अगर इस बार तु क्योंते जिन्दा नहीं मुझेगी तुम्हारे कहले पे मैंने तुम्हारे जीजाजी को पार्क में मैं तुम्हारा बहुत देर तक इंतिसार करता रहा पर तुम नहीं आई नेकले सोट के दुकानों पे तेल लगारे तुम्हारे लिए अच्छा सा टेडी गेर घारी रोगा तुम्हारा काम हो गया तो तुम? नमस्ते मैडम रवी, तुम ये सब क्यों कर रहे हो? मैंने क्या किया मैडम कितनी असानी से मुझे बेवकूफ बनाया अपनी फाइल मेरे पास छोड़ दी ताकि मैं तुम पर कभी शकी ना कर सकूँ मुझे कुछ समझ नहीं आरा आप क्या कह रहे है मैडम अगर कुछ समझ में नहीं आरा तो यहां क्या कर रहे हो? मैं तो यहां फिल्म की शूटिंग के लिए आया हूँ उन लोगों ने मुझे यहीं रुकने को कहा है और इतने में आप आ गई यह देखिये डायलोग फेपर हमारे डिपार्टमेंट के लिए परवाई की वज़े से कल रात बिर्जू भाग गया यह पता लगने के बाद तुम परशान हो जाती इसलिए हमने तुम्हारे घर के आज़ पास सिक्यूरिटी एरेंज कर दी और तुम्हारा फोन भी टैप किया टैप फोन में जब मैंने सुना कि तुम क्या कह रही हो तो आई वाश शॉक्ट तुम्हारी जानकारी के बिना हमने तुम्हें फॉलो गिया कमान टेल मी दे ट्रूप्त उस रवी के साथ तुम्हारा क्या संबंद है सफोन पर जो वाईजर वो मेरी है मैंने ही उसे कहा था कि मैं उससे मिलूंगी अगर मैं ऐसा नहीं बोलती तो वो गुसे में आकर किसी को मार देता मैं एक खुन और कर दूँगा आप सबको मेरी बात सुनकर हिरानी हो रही होगी पर यही सचाई है सर रवी से मेरी पहचान दो साल पहले हुई थी सर उसने आत्माहत्या करने की कोशिश की थी इसलिए उसे मेंटल काउंसिलिंग के लिए मेरे पास लाया गया था तुम मरना क्यों चाहते हो पदमावती ने मुझे धोखा दिया कैसा धोखा दिया वो प्यार मुझे से करती थी लेकिन शादी किसी और से कर ली उसने तुमसे कहा था कि वो तुमसे प्यार करती है हाँ बोला था रवी मैं तुमसे प्यार करती हूँ क्या तुम मुझे एक जीनस पैंड दिलाओगे तो क्या तुमने उसे दिलाई मेरे पास पैसे नहीं थे, इसलिए मैंने ट्यूशन मास्टर के घर से पैसे चोरी किये तुम और क्या करते थे? कोई भी नई मूवी लगती थी, तो मैं उसके लिए टिकेट लाता था वो इससे खुश होती थी? मैं हमेशा उसे खुश रखने की कोशिश करता था उससे बात करने के कोशिश की थी? मैं उससे बात करने के लिए ही उसके घर गया था जब मैं वहाँ पहुँचा तो देखा, उसकी शादी हो जुकी थी और मैं बर्दाश नहीं कर पाया रवी की बातों में कितनी सचाई है ये जानने के लिए मैं उसके गाओं गई और पदमावती से भी मिली मैं हूँ पदमावती आपको मुझसे क्या काम है? क्या तुम रवी को जानती हो? कौन रवी? जिसने तुम्हें जीन्स पैंट दिलाई थी वही रवी मुझे जिसने जीन्स पैंट दी उसका नम रवी है। क्या तुम नहीं जानती कि वो कौन है। नहीं मैडम, जब सोकी उठी तो जीन्स पेंट मेरे बेट पर थी। अगर ऐसा है तो तुमने उससे जीन्स क्यों मांगी। जब मुझे पता ही नहीं कि वो कौन है तो मैं कैसे मांग सकती। पदमावती से बात करने के बाद मुझे पता चला कि रवी सब कुछ अपने मन से उस लड़की के लिए करता था। उस लड़की ने उससे कभी कुछ नहीं मांगा। और वहां से लौटने के बाद मैंने उसका MRI स्कैन किया उसके हामून टेस्ट किये। और उसकी रिपोर्ट से मुझे पता चला कि वो बॉडरलाइन परस्नालिटी डिसॉडर नाम की एक दिमागी बीमारी का शिकार है। उसकी जजाग खतम होने से पहले मैंने उसका इलाज भी किया और फिर वो जेल से रिहा हुआ। रिहा होने के बाद जब उसकी फैमिली कंडिशन का पता चला तो मैंने सुचा उसकी मदद करनी चाहिए। और इसलिए मैंने उसे स्वामी जी के आश्रम में एक नौकरी भी दिलवाई थी ताकि वो अपनी जिंदगी गुजार सके। तुमने इसकी इतनी हेल्प की फिर भी इसने तुम्हें क्यों टार्गिट किया। यही बात तो मुझे भी समझ मनी आ रही। ट्रीप्मेंट के दौरान जब मैं उसे आश्रम में मिली तब वो मेरी बहुत इस्द करता था। लेकिन उसके बाद उसमें यह जुनून कब पैदा हुआ। इस जुनून में उसने मेरे जीजाजी को भी मार दिया। मेरी मदद करने के लिए। रोड एक्सिडेंट में दो लड़कों की मौत हो गए। राधाकृष्ण मर्डर केस के असली कातिल को पुलिस ने आखिर कस्टडी में ले लिया है। पुलिस के नजर में वो एक मान सिक्रोगी है। क्या हुआ भावी? आप इतनी रात को यहाँ? रवी ने शहर में किसी का खून किया है। पुलिस ने पकड़ लिया है। टीवी पे यह सब कुछ दिखा रहे है। क्या भावी? तुम जो बोल रही हूँ वह सच है। और नहीं तो क्या? मैं यहाँ टाइम पास सोनी कर रही है। ए भगवार! मैंने अपने पती को खो दिया। अब क्या अपने बेटे को भी खो दूगी। क्या हुआ मनुर्मा? रो क्यो रही हो। अरे रोएगी नहीं तो और क्या? इसके बेटे को पुलिस ने पकड़ लिया है। ए भगवार! हम क्या करें? मुझे कुछ समझ में नहीं आ रहा है। रोना बंद करो मनुर्मा, बनेशान मत हो। कल हम एमेले के पास जाहेंगे। मजे बचालो। रवी नहीं! प्लीज किर्थी को खुछ पद करो रवीज! रवीज रवीज! अजे पुलिस से पकड़ाओगी ना? रवीज रवीज! नहीं छोड़ूं दमाई से! रवीज पास में पज़े पढ़े! प्लीज पूप! रवीज पूप! रवीज रुक जाएओ! रवीज प्लीज! तुमने वाइटर्टी का अलाम लगाया था ना? तो इकनी जल्दी के उठ गे? रवीज पास के लिए तुम्हारा एल्बम देख रहा था। तुम्हारी तो अच्छी खासी फैमिली है। क्यों, तुम्हारी जीज़ जी का कतल मैंने किया। मैं क्या तुम्हारे साथ जबरदस्ती कर रहा ह। नहीं पेजू, यह सब मेरी कलती है। मुझे गलत फैमि हो गई थे। अग्वान का शुक्र है कि मैंने कुछ किया नहीं। अगर मैं गुस्से में आकर तुम्हें मार देता तो शाद मुझे कुछ पता ही नहीं चलता। तुम मुझे नहीं मारते, बिर्जू। तुम बहुत अच्छे इंसान हो। वो भी एक छोटी से जगड़े के पीछे। छोटा सा जगड़ा? जिसके लिए तुमने मुझे जेल भीजवा दिया। लाइट आफ करके हिसाब फूरा कर दू। उतना छोटा नहीं था। तोड़ा सा बड़ा था। लीज मुझे छोड़ दो ना। इस लाइट की कसम मैंने तुम्हे छोड़ दिया। सच में मिर्जू, सच में ना। एलो, पुलिस से पकड़वा के तुमने बहुत मजे लिये ना। उस रवी ने मुझे चांस ही कहां दिया। घर आता ही फोन आ जाता है। वह तो ठीक है पर इन जख्मों का क्या। ट्रीटमेंट कराने में दस हजार का खर्चा होगा। कौन भरेगा। और शीशा लगाने के पीछे जो पांच हजार खर्च हुए। वह कौन देगा। कृष्णी जी बहतरी ने क्रिमिनल लॉयर है। इस पॉइटे चैस फ्वाइल कर दो। क्या बात है ऑे मेले असाब की जी जजा जी कैसे आप। मैं ठीक हूँ सर। हाँ ए मेलिस आपका फोन आया था। वह किसी केस के बारे में बोल रहे थे। क्या ए कieस। आजा ये मैडम यह मनोर्मा है, हमारे गाउं में रहती है जीजा जीन आपको बताया ही होगा नमस्ते साहब बात क्या है? इनके बेटों को पुलिस ने मडर केज में अरेस्ट कर लिया है तो मैं बेल दिलवा के केज शुरू करवा दो, है न? एकदम साहिसा फीज कौन देगा? तुम्हारे जीजा जी उनको मेरे स्टेटर्स के बारे में सब कुछ पता है उसके बाउजी वो ऐसे केज को मेरे पास भेजते है बाई इंदर इनके पास कोई वकील नहीं है अगर आप मदद करेंगे तो इस बात को कोट में बोलो कोट अरेंज कर देगी मैंने अपनी तरफ से पूरी कोशिश की अगर ये केस लड़ते हैं तो भागवान की क्रिपा होगी आप बहार रुकिए और उनसे एक बाद मिल लीजिए सुनिए बेहन जी क्या आपको भूक लगी है? मैं भूकी नहीं हूँ साहब कहांगे दिन दहाडे राजते में मर्डर करने वाले खतरनाक मुझरमों के केसिस सालों से कोट में पेंडिंग पड़े हैं इसलिए कुछ लोग कानून से बिल्कुल नहीं डरते हैं पूरे समाज में जुर्म बढ़ने की वज़े से बहशत फैली रहती है कुछ राजियों में देश की ऐसे हालत बिल्कुल नहीं है कानून वहां भी लागुक किया जाएगा सजा बहुत कठोर रहेगी जुर्म साबित होता है तो गुनेहगारों को सब के सामने फांसी दी जाएगी इस मामले में जहां मेरा सवाल है मैं इस सजा से सहमत हूँ मैंने भी एक गुनेहगार को फांसी की सजा सुनाई थी पर मुझे कभी अफसोस नहीं है नमस्ते जशाब नमस्ते आपकी सपीज सुनी बहुत अच्छी थी थैंक्यू आपने जब उस आदमी को फांसी की सजा सुनाई तो उसके परिवारवाले या कोई और उसको याद किये वो कोई भगत सिंग या राजगुरु तो नहीं थे जिनें याद किया जाए इंसान तो था वो भी तो एक इंसान था जिसे मारा गया झाल झाल मैंने पैसा बेजा था लिया नहीं नहीं लिया जाए कहां कहें थे आप नहीं नहीं आ रहे जी सिगरेट पिक आया क्या आपने उस औरत को देखा जो हमारे घर के सामने बैटकर कबसे बारिश में भीग रही है कौन सी औरत वो ही औरत जो बाहर बैठी है जिसका केस लड़ने के लिए आपने साफ साफ मना कर दिया है बेचारी मैंने उसको देखा है मैंने भी उसे देखा है गरीबी की वज़े से वो अपने बेटे को पढ़ा नहीं पाई पैसे कमाने के लिए अपने बेटे को साथ ले जाया करती थी धूप में बारिश में शायद आपको भी यही हालातों से गुजरना पड़ा होगा आपके माताजी के साथ याद आया मैंने अपने साफ सुमा को देखा नहीं लेकिन सोच सकती हूँ शायद वो इसी मा जैसे दिखती होगी जो बारिश में भीग रही है अन्दर आजएगे गुद मॉर्निंग सर्व गुद मॉर्निंग सर आपने मुझे यहां क्यों बुलाया है? मेरे पास एक केस आया हुआ है कौन सा सर? एक लड़का है पागल सा पागल क्यों सर? उसको देखना चाहोगे? पागल है तो मैं नहीं आऊँगा सर मेरी मां केती ही पागलों से दूरी रहो नो प्रोबलम मैं हूना तुम्हार साथ मुझे मत बारो मैंने कुछ नहीं किया मुझे मत बारो चोड़ दो मुझे बैठो बैठो मेरी वज़जे पुलिस ने मुझे ओके मैं बात करते साच तुम बाहर जाओ तुम बाहर जाओ मैं बाहर हूँ बैठो मैं तुम्हारा वकील हूँ डर्ना मत क्या तुमने पहले कभी मुझे देखा आए आँ देखा आए कहां? स्वामी जी के आश्रम में गोड तुम्हारी माने तुम्हारे बारे में सब कुछ बताया मुझे अब तुम दोबारा बिना कुछ चुपाए मुझे सब कुछ बताऊगे चाओ सर आपसे एक रिक्वेस्ट है क्या है? आप ये केस मत लीजिए क्या हो? मुझे उसकी बाद पर विश्वास ने है वो बट बड़ा क्रिमिनल है हम अच्छा आप उसके बारे में जानते नहीं है सर जान गया हूं तुम उस लड़की के बारे में नहीं जानते उस लड़की की वज़े से आज रवी की ये हालत है रवी इनोसेंट है मुझे विश्वास नहीं होता क्यों नहीं हो रहा है? वो मुझसे जूट नहीं बोलेगी क्योंकि वो मुझसे प्यार करती क्या कहा प्यार वो लड़की एक पागलों की डॉक्टर है तुमारे जैसे कई लोग उसके आगे पीछे खुंगते हैं तुम भज जाओगे सर गड़ी रोकी सॉरी सर अगर आप ये केस लेते हैं तो मैं आपके साथ काम नहीं कर पाँ तुम नहीं करोगे तो भी ये केस मैं ही जीतुँगा बस यही पर गाड़ी रूपो इस इस था हॉस्पिटल हाई डॉक्टर मैं हूँ डॉक्टर हार्भाजन सिंग नहीं रिंग मुझे वो रिंग जाए मुझे मुझे वो रिंग जाए अ thousand कार में में पेशनने व अन्त ङॉक्ण कर भी तूर्फ सब्सकिर में हंतमरी ए पर अरे पागल निचे इथार्टर हूं मेश्टर दोक्टर? येश्ट कहायette क्ये शेभाल निहीं रॉक्टर एबत पेशन्ट डिफ्रेंट दो राम तक ये भी को जाएगाः उसको उंदर लेकर आऊओ डाइत्स गूड इस दवन यह को दिश छेर आया ठोसह छेर आया बकरी को का बचाओ तो घ्रोने को बचाओ तो मेरी बकरियों को चडाओंगी प्रोने पर टरोगे तो नहीं हम् डॉक्टर यह है कि आपैसे SEMORE PATI Prozentar हर बात पर रियक्ट करना इनकी आधात हो गई है यह फाल नहीं हूं यह भी SEMORE PATIENT इसी की तरह आप सबसे पहले इस को देखे रॉक्ट Clint इसकी वीमारी लेफ ड्रायट से ठीक नहीं हो गी सेंटर में शॉक देना होगा वोड़े की तरह, इन हिनाय का भाई बही यहां, यहां कैसे आया? अबे तुम ताज महल में बैठे हो शिरी कृष्टना ने रवी का केस ले लिया है तुम पर भरोसा करके मैंने रवी को मारने के लिए तुम से कहा था पर तुमने उसे मारा नहीं अगर उसने कोर्ट में बग दिया तो मैं फंस जाओंगा मैं यहां तुम से कुछ कह रहा हूं और तुम खाने पीने में लगे हो वो कोर्ट ना पहुँचने पाए इतना याद रखना लेकिन लॉयर क्रिष्णा रवी का केस क्यों लड़ रहे है वो आश्रव में काम करता था शायद इसलिए स्वामी जी ने उसकी मदद की होगी स्वामी जी को यह सब नहीं पता क्या उन्हें कैसे पता चलेगा हमने उन्हें कहां बताया वो रवी की मदद कर रहे है मतलब हमारे साथ नहीं है वो बिर्जू तुमने जल्दवाजी कर दी क्यों पवीत्रा तुम लॉयर का साथ देते तो हमें इस केस की डीटेल्स पता चल जाती अगर सच्चाई हमारे पास होती तो ज़रूरत पढ़ने पर हम भी लड़ते है अगर हम केस जीद गये तो ठीक है पर अगर श्री कृष्णा केस जीद गया तो रवी निर्दोस साबित हो जाएगा ना फिल्म देखने जाने के लिए मैं बस टोपर खड़ा था बस भी आ गई आर टी से कॉलनी जाने के लिए कहा उसने कहा जाओंगा चड़ जाओ मैं बस पर चड़ गया और सीधा यहां आ गया जब मैं होटेल से बिर्यानी लेके आ रहा था तो कुछ कुट्टे मेरे पीछे पड़ गये तो मैं तुरन बस में चड़ गया और वो बस मुझे यहां छोड़ गयी मैंने पैर उपर किये दीवार से पुदा और सीधा यहां पहुँच गयी सर हमें यहां से कैसे भी करके जाने देजिए हम पागल नहीं है सर तो तुम लोग पागल नहीं हो हम पागल नहीं है सर लेकिन मैं पागल हूँ जोक्टर नहीं हो तुम पागल हूँ अभी अभी मैंने दो पागलों को बाहर बिरियानी खाने के लिए यहां से रिलीज कर दिया है सर हमें भी बिरियानी खानी है हमें बाहर जाने दीजे सर दो दिनों बाद सारे पिक्टर सच्छे सब्सक्राइब, उस तरो थे, हाँ, यह यहाँ भी, स्वामी छिदानन जी के आज सुबा हत्या हो गई है, हत्या की वजए अभी तक किसी को पता नहीं चली है, पुलिस आश्रम में चानबीन कर रही है, यह सब कब हुआ? मुझे नहीं पता, आज सुबज जब स्वामी जी नीन से नहीं उठे, तो हम उन्हें जगाने आये थे, देखा तो वो नहीं रहे, स्वामी जी रात को सोनन से पहले, किसी से मिले थे? असल में कल से ही स्वामी जी की तव्यट ठीक नहीं थी, वो किसी से भी नहीं मिले, बॉर्णिंग साथ, बॉर्णिंग साथ, असल में नहीं रहे, PCP यहां क्यों आ रहा है है हाई सर अवित्रा कुछ पूछना था अगर इसकी अधिक मात्रा इंजेक्शन से ले ली जाए तो इसका क्या एफेक्ट होगा डेत अफकोस सर क्या यह मेडिकल शॉप में आसानी से मिल जाता है नो सर यह स्केडियूल ड्रग है जो सिफ हॉस्पिट प्रिस्ट फॉर मेंटल इलनेस बाहर शॉप्स में अवेलबल नहीं है स्वामी जी को किस ने मारा होगा पता नहीं सर मुझे कैसे पता होगा मैं बता दू बात क्या से तुमने मारा है आप मुझे पर शक्क करें स्वामी जी की बॉड़ी के पास से हमें हर्डल इंजेक्शन की एक खाली बॉटल मिलिये और ये सभी तुम्हारे ही हॉस्पिटल को सप्लाई हुई थी यह रहा बैच रिपूर्ट तुम्हारे हॉस्पिटल में जो ड्रग सप्लाई होती हैं उनकी इंचार्ज तुम्हारे पर्मिशन के बिना वो बाहर नहीं आ सकते सर्च पॉर्ण प्लीज को अपरेट अच्छे से सर्च कर ये सर उस तरफ सर्च पॉर्ण के देविए सर्च इंफर्मर्शन बेखली थी एक्समाप की सीडी मिली है तुम्हारे सकती हो ये क्या है मुझे नहीं पता सर्च मैं इसे अप्ले का सकता हूँ शाँ साथ कि अप्ले कि अप्ले को शाँ अप्ले करें दो शाँ समें आरा साँ यह सब कैसे हो गया पवित्रा तुम मेरी बेटी की तरह आओ आलाद की वज़े से तुम्हें कुने कार मालना पड़ेगा तुम्ही मत मदारो सर आई लेवल पिर्शर है अरेस्ट करना पड़ेगा ट्राइटो अंडर्स्टैंड प्लीज मैंड़ इस केस की सुनवाई के बाद कोर्ट पवित्रा की अर्जी को खारिज कर उन्हें जेल भेजने का हुक्म सुनाती है प्लीज मैंडर्स्टैंडर्स्टैंडर्स है प्लीज मैंडर्स झाल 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 होड얼 होड़ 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 प्रवी की है. एकादशी वाले दिन जब प्रशाद लेने के लिए मैं स्वामе जी के कमरे में गई तो रवी वही था. और तो? नश्य वाला प्रशाद खिलाके जब स्वामे जी ने मुझे बेहोश किया तब भी वही वही था. जब उसने मुझे ऐसी हालत में देखा, तब उसने मुझे फॉलो करना शुरू किया वैसे तुम्हारे जीजा जी के मर्डर केस में सेक्शन 84 के तहट ये साबित हो चुका है कि रवी में BPD क्वालिटीज है मेंटल हॉस्पिटल में उसका ट्रीटमेंट किया जाएगा ये ये ले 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 घर करा है अले बाबरे फिल्मों की तरह कुद राओं तीय टीय टाटा तो यू आर नॉट अलुनेटिक तुम पागल नहीं हो डॉक्टर हो और वो हर बजन पागल हूँ अगर तुम हर बजन हो तो वो कॉन है मुझे नहीं पता, डॉक्तर. तुम हर बजन हो, तो वो कौन है? वो पागल है, डॉक्तर. सर, सर, D-Block में सब पागल पेशंट भागए है. कॉल डॉक्तर हर बजन. मैं हूँ हूँ हर बजन. आप चुप रहे हैं, कॉल डॉक्तर हर बजन, इमेडियेटली. वो भी कहीं दिखाई नहीं दे रहे हैं, सर. ओ माई गाड, उसे वो पागल लेकर भागए क्या? नहीं, सर, वो पागल आपके सारे पागलों को भखा कर ले गया. आप ये बैक चेक कर लीजे, आपको सब समझ माज आ जाएगा. लीज ये देखिए. तुम तो सही कह रहे हो भाई, तुम ही डॉक्टर हो, वो पागल है. मुझे तो ये बात रात को ही बता चल गी थी, और ये सारी बाते मैंने सुन ली थी. तो मुझे क्यों नहीं बताया? आपने तो बताया था कि पागलों के बीच में आपका कोई खबरी भी है. मैंने तुन्हे डराने के लिए बोला था भबस, वह, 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 क्या कर है. एक काम करो, बस निकलोबु कहा जाना है, यह बस नागपूर जाती है, क्या? यह सब जगा जाती है, चला आजाओ. यूलो जहाओ लूनावला जाएगी ये सब जगह जाती है चलो आ जाओ जाना है विक्रमबाद कहा जाना है बैंगलोर, जरा आजा, आओ, यह क्या, लिक्रमबाद लोना वाला नागपूर बैंगलोर सब जगह के पैसेंजर बढ़ली है, तरहसल कौन से रूट की काड़ी है, सब जगह कैसे जा पाएंगे, बस तो एक ही है ना, तुम फिक्र मत करो, आजा, उतर जा, उतर जा, चलो, उत जगह करो, जगह करो, जगह करो, जगह करो, जगह करो, तक सब कुछ ठीक हो जाएगा, ओके सर, प्रोसिक्योशन लड़का रवी, इसकी मांसिक स्थिती ठीक ना होने की बजह से, इसने राधा कृष्ण जी का कतल कर दिया, ऐसा पुलिस ने, अभी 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 इल्जाम लगाया है, इसलिए IPC सेक्षन के धारा नंबर 302, 306 और सेक्षन नंबर 84 की अनुसार, क्रिमिनल की अच्छे से इंक्वारी करने की कोर्ट से इजाज़त चाहता हूँ, ओके, प्रोसीड, क्या तुम इस रवी नाम के लड़की को जानती हो, जो तुम्हारे सामने खड़ा है? जानती हूँ सर, कैसे जानती हो? इसकी बेहन और में क्लासमेट्स थे, और कभी-कभी वो आपने बेहन के साथ मेरे घर पर आता था, इसके अलावा तुम इसके साथ संपर्क में रही हो? नहीं, सर संपर्क में ना रहने पर भी, तुम्हें तुम्हारी मनपसंद चीज़ें मिल जाती थे कभी-कभी, मैं कुछ समझ नहीं पाई, लेकिन पवितराजे ने मुझे समझाया क्या समझाया? कि उसी एक बिमारी है ACP सुरेंदर सर, इस केश से संबन्थ हित, जितने भी डीटेल्स हैं, यह आप कोड को बताना चाहेंगे? Yes, Your Honor डक्टर पवितरा, क्या आपको लगता है कि रवी ने ही यह हत्तिया की है? Yes, Sir आप साबित कर सकती हैं? उसकी बिमारी और उसकी रिपोर्ट्स एक दूसरे से रिलेटेड हैं इस केस को सल्व करने के लिए, मैं कोड से दूसरा डॉक्टर अपॉइंट करने की दर्खवास करता हूँ डॉक्टर पवितरा तू है न, Your Honor अब्जेक्शन, Your Honor इंट्रेस्टेट विटनेस स्वर्गी राधाकृष्ण जी, पवितरा जी के जी जाजी थे अब्जेक्शन, Your Honor अब्जेक्शन, ओवरूर डिफेंस लॉयर की पुष्टाच के बाद मैं गवर्मेंट डिपार्टमेंट को दूसरी साइकेटरिस्ट न्यूक्त करने की घोषणा करता हूँ डिफेंस कॉंसिल, यू कन स्टार्टमेंट क्रोस एग्जामिनेशन एसीप साहब, राधाकृष्ण मुर्डर केस आप ही इन्विस्टिगेट कर रहे ना? यस मुर्डर स्पोर्ट पे पहुँशने के बाद क्या आपको मुर्डर वेपन मिला? नहीं मिला नहीं मिला, वेरी वेलिवल पॉइंट यूर अउनर, प्लीज नोट दिस क्या आप राधाकृष्ण जी की दूसरी वाइफ है? अहां सर जब पवित्रा केस फेमिली कोर्ट में हार गे तो उसके बाद क्या हूँ आप बता सकती हैं मुझे? उस दिन कोर्ट के बाहर पार्किंग एरिया में पवित्रा ने मेरे पती को धमकी दी कैसे? उसने का किर्ती को तुमसे दूर नहीं ले जा सकते अगर जरूरत पड़े तो मैं तुमें मार दूंगी थैंक यू प्लीज नोट दपॉइंट यूर अनर बिर्जू, क्या तुम्हारा रवी से पर्चे है? नहीं नेकलेस रोड पे एसीपी साहब ने तुम्हें आरेश्ट किया था क्योंकि मैं पवित्रा को फोन करके परिशान कर रहा था तुमने ऐसा किया था? नहीं फिर ऐसा किस ने किया? रवी ने ये बात तुम्हें खुद पता चरी या किसी ने बोलने के लिए का हाँ? पवित्रा ने का हाँ हाँ, पवित्रा देट्स आल एर और रवी तुम्हें पोलिस ने कहां अरिष्ट किया था? रोड नंबर 25 भूद बंगला तुम क्या कर रहे था? मैं वहाँ फिल्म की शूटिंग के लिए गया था वहाँ पे क्या हुआ? मैं वहाँ उन लोगों का इंदजार कर रहा था और इतने में डॉक्टर पवित्रा वहाँ आ गई उसके बाद पवित्रा जी ने मुझसे पुचा कि मैंने उनकी जीजा जी को क्यो मारा और वो छूरी कहां रखी है और उन्होंने मुझसे कई सारे सवाल पूछे तभी वहाँ पुलिस आ गई और मुझे पुलिस टेशन लेके चली गई योर ओनर जीज जगह पर मडर हुआ वहाँ पर मडर वेपन नहीं मिला मेंटल इविलेशन रिपोर्ट के मुझाबिक डॉक्टर ने बेनिफिट आफ डाउट एक्सपेस दिया है सीन ओ ओफेंस में रवी उजगब पर था ये साबित करने लिए कोई भी गवाँ नहीं है तो फिर मडर का इलजाम इसमे साबित ही नहीं होता No, Your Honor BPD की वज़े से रवी ने मडर किया है मेंडिकल रिपोर्ट के मुताबिक डॉक्टर ने उसे बेनिफिट आफ डाउट दिया था ना Your Honor BPD को साबित करना बहुत मुश्किल है It requires some time and observation अगर आप मुझे एनुमती दे तो आपको मैं एक पक्का सबूद दिखा सकता हूँ इसमें ऐसा क्या है? मुझे कुछ समझ में नहीं आया यह रॉनर वीडियो में जो परचाई है वो रवी की है रटर पवित्रा को इस हालत में देखने के बाद उसका जुनन और बढ़ गया और साथ ही साथ बीपेडी सिम्टम्स भी मिस्टर पांडू रंगराव मैं सीडी को सुबूत के तोर पर स्विकार नहीं कर सकता इस केस की बहस को यहीं पर रोकते हुए इसका फैसला दोपार तक के लिए मुल्तवी किया जाता है यह हत्या रवी ने की है इस बात को प्रोसिक्यूशन सुबूतों के साथ साबित नहीं कर पाई है और इसी लिए बेनिफिट और डाउट देते हुए अपराधी को निर्दोष साबित करती है और उसे बाईज़द बरी करने का हुक्म सुनाती है साथ ही हिदायत देती है कि पुलिस असली कातिल का पता लगा है सर सर ये केस के बारे आपको क्या जाता है मुझे इस बात की खुशी है कि मैंने एक मासुम को सजा से बचा है सर आप हमेशा अमेरों का केस क्यों लड़ते हैं सर हाँ ये सच है मगर अब मैं पैसो के लिए नहीं लड़ूंगा ऐसा मैंने अब सोच लिया है अमेरों का साथ गरीबों का भी केस लड़ूंगा आपका एसा आप मेरे पैर नहीं पढ़ने चाहिए हमारे MLA सहब के जीजा जी ने कहा था कि अगर आप हमारे लिए केस लड़ेंगे, तो हमारे लिए भगवान का आशिरवाद होगा. हम सब इंसान हैं, हमारे अंदर भगवान बसते हैं, राक्षस तहीं. हम अपने गाउं वापस चले जाएंगे. सुनो, फाइथा सुनो, ये रखिए. नहीं साहब, आपका हमारे उपर बहुत अहसान है. ये रवी के लिए तोफा है. अन्यवाद सर्थ. मैंने कहा था ना, रेक्रिष्ना बहुत ही इंटेलिजेंट लॉयर है, अब फिर से मुसीवत की शुरुवात हो गए. कोई विश्वास करे या ना करे, पर रवी ही गुनेगार है, और कभी ना कभी वो जरूर पकड़ा जाएगा. कि सकता बाएगा really किसे इंट ही वो मुशे लिए है. अग रवी है. लोग्बने कार उने प्रहर कोड़ा है, रेक्रिक्षणा रवार्वास प्लिए है. अईवास प्रिस्ते विए, विए, वे वे लांग तो फित वाएगा है. धुरस पेते हैं कि लुक हो बहु कि नहैं मुझब कि वुक है कि लुक है अ इंदो अबित्रा, तुम मुझे हमेशा के लिए मेंजल हॉस्पिटल भेजना चाहती थी, ना? आश्रम में सौामी जी जब तुम्हारा रेप करना चाहते थे, तो मैंने ही तुम्हें बचाया था. देकादशी के दिन, सौामी जी तुम्हारे प्रशाद में नशीली दवाईयां मिलाके तुम्हारा रेप करने की कोशिश में थे, और वो सब कुस देख करके मैं सह नहीं बाया, इसलिए मैं बिजली कट करके चोड-चोड चिल लाने लगा. थो पेकादशी a looking sky. और अलेटी सब में बांटी कोशिश में इैसे, अरे बाप्रे, यह लड़की यहां केसे लेटी है? facile क reflect on the mut. वि समय लेके लिएस ऐघ्ट्षी के उपुवास के कारणँ चक्कर खाखाके गरउ है. स्वामी जी ने तुम्हारा रेप करने की कोशिश की थी इसलिए मैं उन्हें पकड़वाना चाहता था और पुलिस को फोन कर था हेलो पुलिस कंट्रोल डूम अगर आप स्वामी चेद्यानन के आश्रम को सीज करते हैं तो उससे समाज को फाइदा होगा तुम कीर्थी को अपने से अलग नहीं देखना चाहती थी इसलिए मैंने तुम्हारे जीजाजी को मार दो जब मैं तुम्हें मिलने के लिए तुम्हें उस बूद बंगलो पर बुलाया पर तुम्हें मुझे वहां पुलिस के हाथों पकड़वा दिया तब मैंने सोचा, जाहे किसी भी तरह से मैं तुम्हें जील भेज दूँग़ और तुम्हारे घड से तुम्हारी कार चुरा के, किसी को मार दूँग़ कार चोरी होने की कम्प्ले मैंने तुम्हें लिखवाने नहीं दी पाए, पवित्रा ओ नू शिख टैड़ी डैड़ी दर्वासा खोलो लगता है डोर लॉक है रे खोल ली माँ ठीके डैड़ी मैं बहाँ चारी हूँ एसी भी सुरिंदर को कॉल करने के लिए तो टेक केर ओफियर सेल्व पिटा सम्हाल के जाना हाँ हालो सब पवित्र बोल रही है इसमें क्यों फून कर रही है सब प्लीज जल्दी मेरे घर आजाईए एनिटिंग सीरियस यह सर रवी मेरी घर पर आया था मेरी काल लेके मुझे ड़ा के भाग गया डोंट वरी मैं अभी पहुंचता हूं आपरबाकर बोलो सर कंट्रोल रूम से एक अजण मेसेज आया है क्या मेसेज आया है कहां से आ रही हो पोईत्र अपका फोन का निकले गई थी क्यों घर का फोन क्या हुआ सर रवी ने लेंडलाइन डिसकनेक कर दिया और सेलफोन भी लेके चला गया और जब याडी को बुलाने गई तो उनका रूम अदर से लॉक था वो मेरी कार भी लेके भाग गया सर और पिर उसने एक टीवीडे प्ले की और मुझे दम की देरा थ कैसी उसने कहा कि वो मेरी कार लेके जाके किसी का एक्सेडेंट करेगा और पोलिस मुझे पकड़ लेगी लैंडलाइन कहा है वहा है सर ने तो कहा कि डेड है फोड़ी देर पहले डेड था सर अ ये किसका फोन है मेरा इससर तुमने तो कह था मिल लहीं रहा है दरवाजा भी खुला हूए जब मैंने खोलने की कोशिश की तो वो अंदर से बन था सर वो डिवीडी प्लेटी प्लेटी जा मेरी बेटी सच कह रही है रवी यहां आया था आपने उसे देखा मैं अपने कमरे में था वो कमरा लॉग करके चला गया मानिये रिटेर्ड जज महोदे पेटी के साथ साथ आप भी जुट बोल रहे हैं सब प्लीज अंडरस्टांड अस रवी ने मेरी कार चुड़ाई है कुछ हुजास से पहले हमें से रोकना होगा डाला और मुझे फोन करके कह रही हो तुम्हें कुछ पता नहीं पुलीज को तुम्हें पागल समझ लिया है जो यहां बुला कर नहीं नहीं कहानिया सुना रही हो मैं रवी को कैसे मा सकती हूं साँ तुम्हारे घर आते वक्त मैं उस पॉर्ट से होकर आ रहा हूं जहां रवी की लाश पढ़ी है तुम्हारी वो कार रवी की डेट बॉड़ी तुम्हारा फोन को और इस तब मैश कर रहे है तुम्हारी जान खत्रे में पढ़ सकती है तुम कर दिस दाइ दाजा लास्टाइम गाव में राम नम्मी कितने धुमधाम से मनाई गए गए अधा बहुत मुज़ा आया था अरे फोन तो उठा चोड़ना उठाउंगा तो बोलेंगे लोन जाये काट चीए फाल दूमें परिशान करते हैं चोड़ मिर्जो प्लीज फोन उठाओ मिर्जो मैं पवित्रा पवित्रा है बोलो पवित्रा तुमने मुझे यहां की बलाया जवी मार गया कैसे मेरी कार के नेचे आखे तुम कैसे ड्राइविंग कर रहेए टुमने एकसिडेंट नहीं किया तुमने नहीं फिर किसने? मुझे नहीं पता. तुम्हें नहीं पता? रवी मर्डर केस में, साइक्याट्रिस डॉक्टर पवित्रा पुलिस के हाथो अरेस्ट होने से पहले ही फरार हो गई है. पुलिस इने पुरे शेहर में ढूड रही है. इसी और की वज़ा से मैं गुनेगार बन गई हूँ, बिर्जू. मेरा बेटा, मेरा बेटा रवी बिलकुल निर्दोश था. और ये बात कोट में भी थाबित हो गई थी. उस डॉक्टर ने मेरे बेटे को मार डाला. ये समझ में ने आरार कि ये सब गर कौन रहा है? लगता है तुम्हारे जीजा जी का भूठ बदला लेने के लिए ये सब कर रहा है. बिर्जू, ये क्या बोल रहे हो तुम? भूठ शैतान जैसी चीज़े नहीं होती. रवी की मा का ये कहना है कि पवित्रा की पापा रेटाइड जज होने की वज़े से अपनी ताकत और पैसे का इस्तमाल करके… बेगुना इंसान को ताकत और पैसे की जरूरत नहीं होती. ठंडे दिमाग से सोचना होगा. क्या करेंगे? संहल की, शायद कार में सुराग मिल सकता है. इसलिए तो इतना रेस्क उठा रही हूं. बिर्चु, फिंगर प्रेंट्स होगे. डून्ट टाच. होगे शेय। छायद पिर्चु, विर्चाप डून्ट ख PATI Caesar Palace भूत और चुड़ेल भी बार में जाकी बिते हैं? नहीं पिते हैं जिसे मेरी कार चोरी करके रवी को मारा, वो इसी बार मी मिलेगा हमें उसे पकड़ना होगा अप्राइविट डिटेक्टिव, एक मड़र कीस इन्वेस्टिगेट कर रहा है इस बिल्डेट में जितने भी रिकॉर्ड़ेट टेप से मुझे दिखा सकते हो? वीडियो टेप चाहिए आपको दिखा देता हूँ लेकिन मुझे दस हजार उपे चाहिए क्या हुआ पिर्चू? हम बहुत लग्की हैं पवीत्रा इस पप में बहुत से कैमरेज लगे हैं जितने लोग भी आते जाते हैं सब का पता चल जाएगा मैंने इस विल्डेट के सारे वीडियो टेप सुन से मांगे हैं सिक्योर्टी ओफिसर ने काया दस हजार में सब मिल जाएगा इस विडियो टेप में वो आदमी हमें दिखेगा ना? येस इसमें दिख जाएगा अगर हम उसे ढूंडी नहीं पाए तो हम? नो चांस अगर वो बार से बहार नहीं भी आया होगा तो भी इसमें रिकॉर्ड हुआ होगा और ये सब मेरे बॉस नहीं के दर ये सब मेरे बॉस ने के मुझे तो यकिन नहीं हो रहा है लॉयर श्री कृष्णा पर उन्होंने मेरी कार से रविय का क्यो मारा? बिर्जू आया है हाँ मैने देखा तो उसे अंदर बुलाओ ना क्या मैने उसको बाहर जाने बोला अंदर आने कहो क्या बिर्जू ये तुम्हें अपने छोटे भाई जैसा प्यार करते हैं और तु उस लड़की की वज़े से इन पर शक कर रहे हो मैने आपको बोला था सर मुझसे बहुत बड़ी गल्ती हो गई वो दिमागी डॉक्टर है मैने कहा था उससे दूर रहो तुमने कहा वो मेरा प्यार है कितनी मुश्किल से मैने रवी को आजाद करवाया है उसने उसको भी मारती डाड़ी क्या मैं विर्ची उंकल से बात कर सकती हूँ हम् हाँ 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 झाल झाल फिंगर्प्रिंट्स मैंच करने कले मैं अपने बॉस की डायरी लेया है यह है फिंगर्प्रिंट्स रपोर्ड आइडेंटिकल एक्वल नो डाप्ट रवे को कृष्णा लॉयर नहीं मारा है इसनी चाला की से उसने तुम्हें भसाया है दिस्ट्रिक कलेक्टर को मारने के केस में गुनेगार को मौत की सजा दी जाती है मैजिस्ट्रेट ए पांडूरंगा राओ ने ये जज्जमेंट दिया है दी श्री कृष्णा सन अफ लेट वेंकटेश्वर राओ जज्ज पांडूरंगा से बदला लेने के लिए रवी का इस्तमाल किया स्वामे जी को मारके उसका इलजाम मैंने पवित्रा पे डाल दिया और मैं काम्याब हो गया दूसरी बार मेरी जीत तब हुई जब मैंने रवे को निर्दोष साबित कर दिया फिर पवित्रा की गाड़ी से रवे को मारके पवित्रा को मढरर साबित कर दिया बिर्जू सेलफोन दो अलो पापा मुझे पता चल गया है कि वो कौन है और यह सब क्यों कर रहा है कौन है बेटी लॉयल श्री कृष्णा लेकिन उसने ऐसा क्यों किया क्योंकि वो वेंकटेश्वर राओ का बेता है कौन वेंकटेश्वर जब आप महबूब नगर में मेजिस्ट्रेट हुआ करते थे तब आपने एक आदमी को कलेक्टर को मारने के जुर्म में मौत की सजा सुनाई थी वहीं वेंकटेश्वर थे तुम निर्दोस तभी साबित होगी जब क्रिष्णा अपना जुर्म कबूल करेगा तुम्हें लगता है वह इतनी आसानी से अपना जुर्म कबूल करेगा करवाना पड़ेगा कैसे उसे ब्लैक मिल करना पड़ेगा ब्लैक मिल क्रिष्णा अपनी बेटी स्वीटी को बहुत प्यार करता है वोस के लिए कुछ भी करेगा हम ब्लैक को किड़नाप करेगा किड़नाप स्वीटी क्या है बेर्चो अंकल दुबई में तुम्हारे दादा एक्स्पार हो गए तुम्हारे पेरेंट्स वही गए है दो दिन तुम्हें आंटी के पास रहने ठीक है ओके आजाओ तुम स्वीटी को अपने साथ वीरू की कंस्ट्रक्शन साइट पर ले जाना और वहीं से क्रिष्णा को कॉल कर तब तक मैं क्रिष्णा बाउस के पास पॉष्टा बिर्जू मैं तुम्हें का और केस्ट दे रहा हूँ अच्छे से डील करें कैसे हो मिस्टर श्रीक विष्णा अइम फाइं कौन बोल रहा है पावित्रा पावित्रा मुझे कॉल किया मैंने तम्हारी बेटी को किद्नाब किया है स्वीटी के बारे में पता चलते ही वो टेंशन में आ जाएगा और मैं उसके साथ रहकर उसे और ढराऊँ बोलो प्रपा करें सर हमें पोस्ट मॉटम की रिपोर्ट मिल गई है आपके चेक करने के लिए आएंगे सर नो मैं एक केस के सिलसिले में गड़वाल जा रहा हूँ आने के बाद देखता हूँ वो कहना क्या चाहती है पागल हो गई है क्या सर आप टेंशन मत लीजिए स्वीटी को कुछ नहीं होगा मैं हुना स्वीटी को कुछ हुआ न तो मैं उसको और उसके बाप को शूट कर दूगा वैसे उसने बताया उससे क्या चाहिए सौमी जी का मडर मैंने ही किया है ऐसा मैं पुलिस को बोलो को कॉल करके मता है सर पुलिस को फोन मत कीजिए स्वीटी की जान को खत्रा होगा मैं क्रिशना की वाइफ को कॉल करके बता दूँगा कि स्वीटी को किड्नाप कर लिया गया है हाँ इंदरा सुनिय जी स्वीटी अभी तख घर नहीं आई स्कूल से कोई उसे कार में बिठा के ले गया है इंदरा तुम चिंता मत करो स्वीटी मेरे साथ ही है वो यहां खेल रही है हाँ हे स्वीटी पानी में मत जाओ पीछे आ जाओ पेटी इंदरा तुम फोन रखो मैं आ रहू ठीक है सर आपने भावेजी से जूट क्यों बोला अगर मां सच बोलता तो इंदरा को सद्बा पोश्था हलो टाइंग बेस्ट करके अगर तुमने मुझे पुलिस के हाथ पकड़वाने की कोशिश की तो मैं स्वीटी को मार दूंगी हलो हलो है देमिट तर उसने क्या का मुझे दंकी दे रही है कि उस सारे कुरा अगर मैंने पने सर पे नहीं लिये तो स्वीटी को मार देगी तुमारी दंकी देने के बाद क्रिश्णा के होश उडगे वो तुमारे कॉल का इंदजार कर रहा है तो मादे घंटे के बाद उसे वापस कॉल कर रहा है इंस्पेक्टर अंदर है किया अँ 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 पवीत्रा अब तक तुम्हें बहुत सारी गद्या की है मैं तुम्हारी मदद कर सकता है मैं जादा बाते मत करों तुम्हारी वज़े से मेरी इजसर चली गई मैं और यहां नहीं रह सकती कहीं दूर चली जाओंगी और उसके लिए मुझे एक करोड रुपे चाहिए एक करोड पैसे लेकर भी स्वीटी को नहीं चोड़ा तो तब बताओंगा कि मैं कौन है सर आप इतना रिस्क्यू ले रहे हैं मैं उसके पिता को ले आता हूँ पिता के कहने पर वो स्वीटी को छोड़ देगी सर आप जिसे ढूंड रहे हैं वो लॉयर है यानि ये तो नहीं पता मगर पिछले राम नॉमी में हम लोगों ने साथ में ये फोटो घीची थी ये देखिए ये बिर्जू है ना हाँ सर लेकिन ये वेंकटेश का बेटा शिरी कृष्णा नहीं है देखिए प्रभाकर सुबा पवित्रा का फोन टैप किया था ना वन नमबर बताव हालो पवित्रा एसीपी सुरेंदर बोल रहा हूं विंकटेश्वर जी का बेटा लॉयर श्रीकिष्णा नहीं है बिर्जू है सर मेरी पापा ने उन्हें नहीं मारा बिर्जू का भरोसा मत करना श्रीकिष्णा फैमिली के बारे में मुझे पता चला है तुमाही रुको ओके सब ठीक है मैं अपने पिताजी को मानने वाले का मर्डर कर दूँगा वो चलेगा ना पवित्रा ये निशान कैसा है अपने पापा से बात करो हलो डाडी अब तुम ऐसे कब आ रहे हूं तुमाही मिटा आपकोन बोल रहे हों आंटी रॉंग नंबर है वो मेरे दाडी नहीं है तुम्हारे पापा नहीं है मेरे डाडी होते तुम अच्छा स्विटी बुलाते अपने पापा का नंबर बताओ हलो हलो डाडी मैं आँटी के साथ हूँ मैं ठीक हूँ डाडी ना कभी मैंने आज तक आपको देखा है और नाही कभी आपसे बात की है श्री कृष्णा मैं पवित्रा बोल रही हूँ मैंने आपके बेटी को किड्नाप कर लिया है किड्नाप? श्री कृष्णा आपको अपने जुर्म कुबूल करने होंगे मैं कुबूल करने होंगे लेकिन क्यों? अब तुम्हारी कोई इज़त नहीं बची है इसलिए मुझे एक करोड चाहिए एक करोड? हाँ यह पूरा खेल बिर्जू ने खेला है उस पर विश्वास मत करना बिर्जू? सर पवित्रा के खिलाफ तीन मर्डर केस है ना तो आप एक जज़ होने के नाते उसे क्या सजा देंगे? पवित्रा ने मर्डर नहीं किया है बिर्जू वो श्री कृष्णा ने मेरी बेटी को फसाया है मेरे पिता ने भी उस कलेक्टर का मर्डर नहीं किया था उन्हें तो उस जुर्म में फसाया गया था तुम्हारे पापा? कौन है तुम्हारे पापा? वेंकटीश्वार कुछ याद आया? आज से बीस साल पहले मैं और मेरी माँ आपके घर आये थी वाच मैं इन लोगों को बाहर ले जाओ स्वामी जी और रवी जी की वज़े से कितना अच्छा हो गया मैं आप से कभी जिंदगी में दुबारा मिलूंगा ऐसा सोचा भी नहीं थी जब स्वामी जी ने मुझे बुलाया था तब मैं उनके आश्रम पर गया आश्रम में काम करने वाला रवी नाम का एक लड़का मेरा कैमरा लेकर भाग गया है उसे तुम्हें पकड़ना है तब स्वामी जी ने रवी को पकड़ने के लिए मुझे पैसे दी झाल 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 पिर मैं रात को आश्रम में गया और वहाँ स्वामी जी का हॉल डोल इंजेक्शन लगा जो जन्म लेता है उसके मृत्यू निश्चित है और मृत्यू के बाद ही पुनर जन्म होता है लेकिन मैं क्यों मारू? बदला लेने के लिए तेरा मरना बहुत जरूरी है स्वामी जी को मारने के बाद रवी के बताय हुए लॉकर को मैंने चेक किया और वहाँ कुछ नहीं था अगर तुम्हें स्वामी के मड़र केस के सबुच चाहिए तो जज़ पांडू रंगा राव के घर पर आज़े वहाँ एक एक्समार की सीडी मिलेगी मेरी इंफोमेशन के हिसाब से पलिस तुमारे घर को सर्च करने आए और उन्हें वो एक्समार की सीडी मिल गए पवित्रा को लगता था सीडी रवी ने रखी मुझे पूरा याकिन है कि वो सीडी रवी ने रखता है मैंने कहा था ना श्रेक्रिष्णा बहुती इंटेलिजेंट लॉयर है अब फिर से मुसीबत की शुरुआत हो गए श्रेक्रिष्णा के कोट में केश जीतने के बाद पवित्रा को रवी पर शक होने लगता रवी के गाउं जाने से पहले मैंने उसे एक जगा बुलाया ये एक सुनसान जगा थी तो अपनी माँ को क्यो लेकर आया वो मेरी मा मुझे कही अकेले जाने नहीं देती मैंने तुझ पर वरोसा करके स्वामी जी को मार दिया मैंने क्या क्या थी तो तूने कहा था लॉकर में एक करोड होगा अगर स्वामी जी के पास नहीं है तो शायद उनके लायर श्री कृष्णा जी के पास होगा और वो मुझे ऐसी देदेगा है न? अब क्या करना होगा? तुझे मेरे लिए काम करना होगा फिर मुझे एक करोड मिल जाएंगे और तुझे पवीत्रा मिल जाएंगे यह चांदा है न? तुझे क्या बोलना है? बस वही बोलना रवी को मार कर और पवित्रा को फसा कर मैंने श्री कृष्णा से करोड लेने का प्लान बना है बहुत बढ़िया रवी, मेरा काम हो जाएगा स्री कृष्णा सीजर पैलेस में एक पार्टी मनाने आया था उस होटल से बाहर जाते वक्त, सिसी टीवी कैमरा में उसका फुटिज़ आ है मैंने उसका बिल ले लिया और पीछे वारे दर्वाजे से बाहर चला गया एे, तू और मैं पवित्रा के घर जाएंगे मैं उसकी कार निकालकर उसे डराऊँगा तब तक तू उपर जाकर ये सीडी उस सीडी प्लेयर में चला देना और फिर यहीं आकर मेरा वेट करना, जा जब मैं पवित्रा की कार लेकर उसे डरा रहा था दब रवी उपर उसके कमरे में चला गया और उसने मही किया जो उसे कहा गया थी जाहे किसी भी तरह से मैं तुम्हें जील भेज दो गरू और तुम्हारे घर से तुम्हारी कार चुरा के किसी को मार दूगा पापा पापा जब रवी केके टावर पर मेरा वेट कर रहा था तब मैंने पवित्रा की कार से उसे पुछल जाए जज से मेरा बदला लेने के लिए तेरा मरना जरूरी था हेलो कंट्रोल रूम पुलिस से बचने के बाद पवित्रा ने मुझे कॉल किया फिर हम दोनों डंप याड में गए सुराख धूंडने के लिए और पवित्रा की कार में मैंने सीजर पैलेस का बिल डाल दिया इस पप में बहुत से कैमरेज लगे हैं मैंने श्री कृष्णा के घर से उसकी डायरी चुला ली और एक वैसी ही डायरी दिखने वाली डायरी में वो सब कुछ लिख दिया जिसे पढ़कर पवित्रा को श्री कृष्णा कुनेगार लगे और उसके अंदर एक पेपर कटिंग भी रख दी मैंने एक डुप्लिकेट फिंगर प्रिंट रिपोर्ट भी बनवाई और जान पूछ कर उसके सामने डायरी फिक जिससे वो पेपर कटिंग जिसमें मौत के सजा सुनाई थी वो बाहर आ गई उसे पढ़ने के बाद पवित्रा को लगा श्रीकृष्णा वैंकिटेश्वर का पेटा है हम स्वीटी को किट्नैप करेगे पवित्रा को लगे कि वो श्रीकृष्णा से बात कर रही है Adaptation इसके लिए मैंने बीच में दो लोगों का इंतसाम किया था मैं श्री कृष्णा से एक करोड लेकर स्वीटी को वापस कर दूँगा और उसके बाद आप और आपकी बेटी बिजो कहा हो तुम पवीत्रा मैं श्री कृष्णा को लास्ट बिल्डिंग पर ले आया हूँ तुम वहीं पर आजाओ आपको तो पता भी नहीं होगा कि कॉलेज के दिनों में मैंने कितनी महनत की थी सोचा था खूब पढ़ लिखकर मैं अमेरिका चला जाओगा पर यहों नहीं पाया सब की नजरों में मैं एक कातिल का पेटा था बिर्जो? अवित्रा, उपर आजाओ आपकी रिवॉल्वर से मैं आपकी बेटी को आपको शूट करने को कहूँगा यह मास्क पहना कर तुम्हें श्री कृष्णा बना दूँगा श्री कृष्णा कहा है? वो देखो वहाँ पर है उसने अपनी गल्ती मान ली? नहीं, अभी नहीं मानी इसलिए मैंने उसे ऐसे बांद कर रखा तो अब हमें क्या करना है? इसे मारना है तुम सोच क्या रही हो पावीत्रा? तुमाने कलाव तीन मर्डर केस वैसे ही है इसको मारने के बाद चार हो जाएंगे इसने तुमारे साथ क्या किया जानती हो ना? येलो रिवॉल्वर अकड़ो शूट हिम बिश्चू वो लॉयर श्रीकृष्टा नहीं मेरे पापा है गुस्से में आके अगर मैं उन्हें श्रीकृष्टा मान भी लेती और उन्हें मार भी डालते तब भी तुम मुझसे बद्ला लेने के लिए मुझे बार डालते फोन उठाओ उठाओ फोन वोन उठाके सर पैसा यहां लेके आईए स्वीटी की जान को खत्रा आए उसको बचा लेजिए ऐसा बोलके मुझे फसाया यू चिटा तुमको मैंने अपने भाई जैसा समझा था लेकिन तुमने छे रखो पैसा बच्पन में भी तुमने मुझे यहां चोड़ती थी मा अब प्यार किया तो यहां चोड़ती और यह दर मुझे सेहन नहीं होगा विर्जू मैंने तुम्हें पसंद किया था तुमसे शादी करना चाहती थी पर तुम मुझे महार डलना चाहते हो तुम्हारे बारे में पता नहीं होता, तो शायद मैं खुशी-खुशी, तुम्हारे हाथों मर भी जाती, जो कहते वो करती, तुम पर यकीन करके जब मैंने तुमसे पूछा था, कि तुम उससे प्यार करते हो, सच्चा प्यार, और अगर तुम सही में उससे सच्चा प्यार करते थे, बदला लेले का जुरून तुम्हारा मिठ गया होता, तुम कभी बदला नहीं लेते, सिर्फ प्यार करते, पर तुमने उससे कभी प्यार नहीं किया तुम सही वक्त का इंजार करें दे उसको मारने के लिए इसने अपने बदले के लिए मेरे बेटे को मार दिया दिस्ट्रिक कलेक्टर तो बनना चाहता हूँ कलेक्टर और तुम पैजान लिया आसानी से नहीं मूलूगी तुम मुझे नहीं मारोगे तुम अच्छे लड़के हो ये निशान कैसे हुआ? जब मैं छोगी थी एक लड़के ने मुझ पर पत्थर फेखा था उसी का निशान है अभी उसे मिलोगी तो पहचानगे आए याओ आहाए बाएた क्र फैजाने आहार पाए आहाईो आहाँ एाए झाल हुआ है तो झाल हुआ झाल हुआ झाल हुआ हुआ है